हेलो एवरीवन, सभी को गुड आफ्टरनून। कैसे हैं सभी लोग? तो सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को आदाब और सभी को जय हिंद। जल्दी जल्दी से अपनी अटेंडेंस लगा देंगे क्योंकि आज एसएससी जीडी वाले पार्ट में हम लोग एक तो देखेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, क्योंकि कुछ फिजिक्स वाले क्वेश्चंस थे जो कि हम लोगों को डिस्कस करने थे। हम लोगों ने मैक्सिमम जीडी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे डिस्कस कर लिए अपने मैराथन में। आज एक तो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस और दूसरी चीज कि सर वो पुराने वाले क्वेश्चन कौन से थे फिजिक्स वाले, जरा देख लेंगे। तो ये सारी चीजें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं पहले सवाल से, और पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The branch of bio dealing with the study of cell is known as what? जीव विज्ञान की वह शाखा जो कोशिका के अध्ययन से संबंधित है। जल्दी से मुझे आंसर देंगे फटाफट। ये रहे आपके पास चार ऑप्शंस। तो शिवानी, अखिल, सुमन, रतन, आकाश, सभी को गुड आफ्टरनून। यो यो आ गया इस बार, यो यो आपका इंतजार है एप्लीकेशन पर दो दिन से। चलो फटाफट अटेंडेंस लगाएंगे। अब यहां पे जनता, जैसे ही मैंने शब्द देखा सर क्या यहां से हमसे बात हो रही है सेल से संबंधित। अब सर जरा ध्यान से देखो, अगर मैं यहां पे ऑप्शन देखता हूं लॉजी लॉजी लॉजी, ये लॉजी का मतलब क्या होता है सर? लॉजी शब्द जब भी दिख जाए इसका मतलब ये हो गया अध्ययन, यानी कि सर स्टडी। स्टडी किस चीज की सर? सर यहां पे जो हम लॉजी की जब भी बात करेंगे, लॉजी ये शब्द सर आता है लोगोस से। अभी लोगोस का मतलब क्या सर? लोगोस का मतलब होता है अध्ययन करना, यानी कि टू स्टडी। अब हम यहां पे किसकी स्टडी करेंगे सर? साइटो, यानी कि ये आपकी हो गई किससे संबंधित सर? सेल की स्टडी कहला रही है साइटोलॉजी। इसी प्रकार से सर हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? तो हिस्टोलॉजी सर संबंधित है आपके ऊतक से। हिंदी में इसे बोलेंगे सर टिश्यू, है ना, हिंदी में ऊतक, अंग्रेजी में बोलेंगे टिश्यू। फिर सर साइकोलॉजी की बात करें तो ये आपके मनोविज्ञान हो गया, करेक्ट। चलो सर, और फिजियोलॉजी शरीर का अध्ययन की हम बात कर ले रहे हैं, तो ये पेपर में ये जो साइटोलॉजी और हिस्टोलॉजी है ना, कई बार पेपर में पूछा गया है, तो इसे भूलेंगे नहीं। सही आंसर क्या हो गया? साइटोलॉजी। अगला, which cell organelle is present only in the plant cell? इसमें से आप मुझे बताएंगे कौन सा कोशिकांग है जो सिर्फ और सिर्फ पादप कोशिका में मिलेगा। जल्दी से प्लीज। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। क्वेश्चन ये है कौन सा कोशिकांग है जो सिर्फ पादप कोशिका में पाया जाता है। अब सर पादप कोशिकाओं की अगर हम बात करें तो हमारे शरीर से अलग कैसे हैं?
हमारे शरीर में जो कोशिकाएं हैं उसमें सबसे बाहर क्या मौजूद होता है सर? वो है कोशिका झिल्ली। लेकिन पादपों की बात करें तो इसमें मिलता है सर कोशिका भित्ति, राइट। तो एक तो हम इसे बोल देते हैं कोशिका भित्ति, जिसको हम बोल रहे हैं सेल वॉल। दूसरा सर हरे रंग देने वाला कौन? क्लोरोप्लास्ट। तो यहां पे सर क्लोरोप्लास्ट और सेल वॉल ये दोनों के दोनों सिर्फ और सिर्फ कहां मिलेंगे सर? प्लांट सेल में, यानी कि पादप कोशिकाओं में। अब सर आंसर क्या हो गया इसका मतलब? ऑप्शन हमारा डी यहां पे सही है, यानी कि ए और बी दोनों। अब ध्यान से देखो सर, ये है पादप कोशिका, ये है जंतु कोशिका। अब यहां पे जो मैं समझा रहा हूं वो ध्यान से सुनना, क्योंकि दो सवाल और हैं जो पेपर में पूछ लेता है। तो राहुल, रेखा, ये ध्यान से देखना सर, ये जो सबसे बाहर वाली परत है इसको अंग्रेजी में बोला जाता है सर सेल मेम्ब्रेन। क्या बोलते हैं सर? Cell membrane. और इसके अगर हिंदी की बात करूं तो सर इसे बोलेंगे कोशिका झिल्ली। ये क्या है सर? ये वाला भाग कहला रहा है कोशिका झिल्ली। लेकिन पादप कोशिकाओं में एक भाग बाहर और है, कौन सा सर? Cell wall. इसको बोला जाता है सर कोशिका भित्ति। अब समझने वाली बात यह सर ये बने किसके हैं? पेपर में कई बार ये पूछा जाता है, प्लीज इसमें गलती मत कर देना। मैं लिख देता हूं सर, सेल मेम्ब्रेन है ये सर बनी हुई है लिपिड की, लिपिड और प्रोटीन की। लेकिन सर ये जो सेल वॉल है, भित्ति है, ये किसकी बनी है? ये पेपर में कई बार पूछ लेता है। Thank you chemistry, thanks a lot. अब जनता जनार्दन मुझे फटाफट बताएंगे ये कोशिका भित्ति किसकी बनी है, क्या मुझे कोई बताएगा? क्योंकि पेपर में कई बार पूछा जाता है। और हाँ, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं सब लोग फटाफट सेशन को लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे, जिससे एक भी क्वेश्चन हमारा मिस ना हो जाए, है ना। तो यहां पे फटाफट, वेरी गुड, सबसे पहले शर्मिला ने आंसर दिया, वेरी गुड शर्मिला। ये जो कोशिका भित्ति है ये किसकी बनी है सर? ये बनी होती है सेल्यूलोज की। बहुत बार पेपर में पूछा गया है। अब इसी प्रकार से सर हम क्लोरोप्लास्ट की बात कर रहे थे, ये क्लोरोप्लास्ट आपको यहां नहीं मिलेगा। हरे रंग की हम बात करेंगे जब भी हम प्रकाश संश्लेषण वाली प्रक्रिया की बात करते हैं, यानी खाना बनाने की प्रक्रिया। बेसिकली क्लोरोप्लास्ट क्या हुआ, ये वो हरे रंग वाला भाग हो गया। क्लियर? ये जितने भी क्वेश्चन है सब प्रीवियस ईयर के हैं, कोई भूल मत जाना। फिर से बोल रहा हूं, सेल मेम्ब्रेन बनी है लिपिड प्रोटीन की, और सेल वॉल किसकी बनी है? सेलुलोज की। तो सेल मेम्ब्रेन, लिपिड और प्रोटीन, भूलेंगे नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। Which cell organelle is present on the plant cell, ये हम बता चुके हैं ऑलरेडी। अगला सवाल, for which of the following cell theory is not applicable, निम्नलिखित में से किसके लिए ये कोशिका सिद्धांत होता ही नहीं है? अब सर, हेलो रंजीत, जय हिंद। अब आप कहेंगे सर क्या बात कर रहे हैं, कोशिका सिद्धांत ये क्या है, समझते हैं, आंसर दो मैं समझाता हूं। सर पहला सवाल तो ये है जीडी का कि कोशिका की खोज किसने की? तो सर कोशिका की खोज हमें पता है वो कौन था, वो थे रॉबर्ट हुक। और कब? सर 1665 में। लेकिन ये तो सर खोज करता है ना, ये कौन सी बला आ गई, सेल थ्योरी क्या है? तो सर जब रॉबर्ट हुक ने एक लकड़ी के टुकड़े के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया, अध्ययन किया, तो सर वो क्या था? वो था सर कॉर्क। जीडी का सवाल पूछा हुआ, किसके ऊपर अध्ययन किया था? कॉर्क पे। लकड़ी के टुकड़े के ऊपर अध्ययन किया, वहाँ से कोशिका की खोज हो गई, क्योंकि वो ना मधुमक्खी के जैसे दिख रहे थे, कमरे जैसे, और कमरे को अंग्रेजी में क्या कह देते हैं? रूम या सेल। ठीक है सर। जब इसकी खोज हो गई है तो आए दो व्यक्ति, कौन? शिल्डेन और श्वान। तो पेपर का फेवरेट सवाल है, कोशिका का सिद्धांत किसने दिया, सेल थ्योरी दी किसने? सर वो थे शिल्डेन और श्वान। तो शिल्डेन श्वान का नाम पेपर में पूछ लेगा, जिसने बोला कि जितने भी जंतु हैं सबसे सबके सब कम से कम एक कोशिका के बने हैं, लेकिन इन ऑप्शंस में देखो तो वायरस जो है इस पे कोशिका सिद्धांत लागू नहीं होता। तो जितने भी लोग वायरस के साथ जा रहे थे वो सही थे, यानी विषाणु की अगर आप बात करेंगे तो विषाणु यहाँ पर सही उत्तर होगा। जो अमीबा के साथ जा रहे हैं प्लीज याद रखिएगा, सही आंसर है बेटा विषाणु। गलती मत कर देना, एक एक सवाल इंपॉर्टेंट है, मैं जानबूझ के पोस्टमार्टम कर दे रहा हूँ कि पेपर में सही करके आएँगे। अरे वाह रंजीत, बढ़िया। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं फटाफट जल्दी से सेशन को लाइक कर देंगे और आंसर देना शुरू करेंगे। क्लियर? तो वायरस यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला है, density of water is 1 gram per cc, it is strictly valid at what? Hindi वाले सर, पानी का जो घनत्व है ना, पानी का घनत्व 1 ग्राम पर सीसी होता है, ये कितने ताप पर मान्य होता है? जल्दी से मुझे बताएँगे सर ये कितने ताप पर मान्य है। पहला ऑप्शन है जीरो, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, दूसरा है 4 डिग्री सेंटीग्रेड, तीसरा है 25 डिग्री सेंटीग्रेड और चौथा है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। जल्दी से आंसर देना सर, पानी का जो घनत्व है 1 ग्राम पर सीसी, ये कितने ताप पर होता है? अरे वाह, पूरी की पूरी जनता, सल्यूट सबको। तो जितने भी लोग यहाँ पे 4 डिग्री के साथ जा रहे हैं, 4 डिग्री बिल्कुल सही आंसर होगा, तो 4 डिग्री बिल्कुल सही है। अब जरा समझ लेते हैं सर, ध्यान से देखना ये ग्राफ। सर जब भी हम ये बात करेंगे इसके पानी की, तो पानी के लिए ये ग्राफ बनता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर, ये हो गया ताप और ये हो गया सर घनत्व, जिसको हम बोल रहे हैं डेंसिटी। मैं हिंदी में भी लिख देता हूँ, क्या है सर? घनत्व। तो 4 डिग्री पर सबसे आपका यहाँ पे क्या होगा, सॉरी ये क्या होगा, ये होगी आपकी वॉल्यूम। एक सेकंड, ये आपका क्या है सर, ये है आयतन, वॉल्यूम। और इसी प्रकार से अगर घनत्व की बात करूँ तो घनत्व आपका 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर सबसे ज्यादा घनत्व होता है। अब ये मैं क्यों बता रहा हूं, इसके पीछे बताने के दो कारण है। एक तो पूछ लेता है कि सर पानी का सबसे ज्यादा घनत्व कब आएगा, चार डिग्री पे। लेकिन सर एक और सवाल है, और ये सवाल भूलना मत, केल्विन समझा दूं सर, अभी बता रहा हूं, एक सेकंड रुको। सर चार डिग्री सेंटीग्रेड पर इसका जो आयतन है वो तो बहुत कम है, इससे क्या पता लगेगा? इससे यह पता लगेगा गुरुदेव कि यहां पे मैंने क्या किया, दस डिग्री के आसपास मैंने पानी को जमाया फॉर एग्जाम्पल। अब सोचो क्या होगा, पानी के आयतन पे क्या प्रभाव पड़ेगा। पहले तो ये वॉल्यूम कम होगी और चार डिग्री के बाद बढ़ना शुरू होगी। अब ये चीज क्या कहला रही, कहला रही है, देखो मैंने क्या किया, पानी की बोतल ली, पानी की बोतल अगर मैं फ्रीजर में रख दूं पूरा ऊपर तक भर के, अगले दिन चेक करूंगा बोतल की शेप बदल जाएगी, बोतल फट चुकी होगी। क्यों? क्योंकि सर अगर मैं इसकी वॉल्यूम की बात करता हूं तो चार डिग्री से कम होने पे देखो क्या हुआ, तीन डिग्री पे वॉल्यूम बढ़ी, दो डिग्री पे और बढ़ी, एक डिग्री पे और बढ़ी, और एक लिमिट के बाद हो सकता है कि बोतल फट जाए। तो पेपर में पूछ लेता है कि ऐसा क्यों होता है। ये है बेटा पानी का ऊष्मीय प्रसार, अंग्रेजी वाले से कहेंगे anomalous expansion of water. Aditya आपको मिलेंगे चार से पांच क्वेश्चन, आदित्य कुमार, क्लियर। अब सर एक चीज और, डिग्री सेंटीग्रेड, डिग्री फ़ारेनहाइट और केल्विन, इसमें कन्वर्जन पूछता है। इसका सवाल अभी एक मैंने ले रखा है, उससे आपको बताता हूं फॉर्मूला क्या है। नेक्स्ट अगला सवाल है हमारा, Which cell organelle are called suicidal packets? कौन से कोशिका के उस भाग को आत्मघाती थैली भी कहा जाता है? ये रहे आपके पास चार ऑप्शंस, जल्दी एप्लीकेशन, जल्दी, waiting for the answer. Question है which cell organelle is called suicidal packets? कौन से कोशिका के अंग को आत्मघाती थैली भी कहा जाता है? अब सर हमें अच्छे से पता है कि अगर मैं लाइसोसोम, लाइसोसोम की बात करता हूं, ये आपके पास दो ऑप्शंस हो गए। अब मुझे ये जानबूझ के मैंने यहां पे दो ऑप्शंस एक जैसे दे रखे हैं, सो समझ के आंसर देना। वेरी गुड मास्टर साहब, गलती से भी हम कोई ए ऑप्शन नहीं लगा के आएंगे। क्यों? क्योंकि सर ये है एंजाइम। ध्यान से देखो नाम, अगर ध्यान से देखूं लाइसोजाइम, तो इसका मतलब ये सर क्या है, एंजाइम। हम किसी एंजाइम की बात नहीं कर रहे, कोशिका के अंग की बात कर रहे हैं। वो क्या है? वो है सर लाइसोसोम। लाइसोसोम बेटा ये वो अंग है, लाइसोसोम ये वो अंग हो गया जो क्या कर रहा है कि अगर उसे लगता है कि अच्छा बेटा ढंग से काम नहीं कर रहे हो, अभी केमिकल छिड़कता हूं, इसके पास क्या है, रसायन मौजूद होते हैं जो केमिकल सीक्रेट कर देता है। जो अगर सेल ढंग से काम नहीं कर रही है तो उस वाले भाग को क्या करेगा, नष्ट कर देगा। और अगर पूरी की पूरी कोशिका ढंग से बात काम नहीं कर रही है तो क्या करता है, अपने आप को नष्ट कर लेता है और पूरी की पूरी सेल वहां पे खत्म हो जाती है। इसी वजह से इसे बोला जाता है कोशिका की आत्महत्या की थैली। तो लाइसोसोम्स आपके सही आंसर होंगे। ये होता है लाइसोसोम, जिसमें ये बाहर वाली परत क्या है, ये मेम्ब्रेन, अंदर ये इसके रसायन मौजूद हैं। हम कह रहे थे ना ये क्या करता है, रसायन छोड़ देता है, वो बेटा ये वाला भाग है। चलिए तो सही आंसर क्या था, लाइसोसोम। लाइसोजाइम सही आंसर नहीं होगा। प्लीज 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 इन चीजों में गलती मत करना। क्लियर। नेक्स्ट Which cell organelle are called suicidal pacts, ये हम देख चुके हैं सर, ये हैं लाइसोसोम्स। इसमें आ जाओ मास्टर साहब, ये मैं बता चुका हूं ट्रिक, मैं नहीं चाहता इसमें कोई गलती करे, पेपर में पूछेगा इस बार सही कर देंगे। ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस में आपको जेनस नेम बताना है। सर ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस में संघ नाम क्या है? अब आप कहेंगे सर ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस क्या है, तो पिछली क्लास में और एप्लीकेशन में मैं दोनों में बता चुका हूं ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस क्या है। सर जितनों को नहीं पता है अभी ऐसे आता हूं, गर्दन पकड़ता हूं, पिट्टी करता हूं, वापस छोड़ देता हूं। गोल्गी का है बिल्कुल ट्रांसपोर्टेशन वाला पार्ट, यानी इंट्रासेलुलर ट्रांसपोर्टेशन की देखरेख करता है, कोशिका के अंदर सामान का आदान प्रदान। इसमें आंसर दो पहले फटाफट, जेनस नेम क्या है? तो सब लोग यहां पे सही हैं सर, जितने भी लोग ल्यूम्ब्रिकस के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। क्यों? दो चीजें सर, ये जो ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस था ये क्या है सर? ये है केचुआ, जरा देखते हैं अर्थवर्म। सर ये है ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस, और एक आपने ट्रिक बताई थी, और ट्रिक क्या थी सर? ट्रिक ये थी, जब भी कोई नाम पूछे उसमें पूछ ले कि सर इसमें से जेनस कौन सा है, स्पीसीज कौन सा है, तो हमें अच्छे से याद है सर वो क्या था, जी एस। जी एस सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं, जी एस बस ट्रिक याद रखनी है, जो भी पहला नाम होगा वो सर हमेशा क्या होता है, वो हमेशा होता है जेनस। और दूसरे वाले की बात करेंगे तो दूसरा क्या होता है, दूसरा वाला भाग होता है सर स्पीसीज। तो लुम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस, तो लुम्ब्रिकस पहला वाला जेनस और टेरेस्ट्रिस स्पीसीज। याद है जीएस ट्रिक, बहुत काम आएगी। सुरेखा कहते तुक्का मारा था, तुक्का नहीं मारना है, लॉजिकली भी समझना है, ठीक है बिल्कुल। अरे वाह सुमन क्षितिज, जय हिंद, बिल्कुल सही। चलो तो ये था अपना जीएस ट्रिक, तो I guess सब लोगों को याद रहेगा। तो ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस में जेनस क्या है, ये हो गया जेनस सर, ये हो गया आपका स्पीसीज, और दोनों मिलके पूरा का पूरा वो नाम हो गया। क्लियर, ऑसम। नेक्स्ट, अगला है सबसे छोटी जीवित कोशिकाएं कौन सी हैं? जल्दी, सबसे छोटी जीवित कोशिकाएं कौन सी हैं? Waiting for the answer. Cool, अभी मैंने थम्स अप किसी से नहीं लिया, अभी थम्स अप सबसे लेना होगा, पहले इसका आंसर चाहिए। सर सबसे छोटी जीवित कोशिकाएं कौन सी हैं? राइट राइट राइट, जल्दी मुझे बताओ सबसे छोटी जीवित कोशिकाएं कौन सी हैं? क्या वो अमीबा है, क्या वो पैरामीशियम है, क्या वो माइकोप्लाज्मा या फंगाई है? अमीबा, पैरामीशियम, माइकोप्लाज्मा या फंगाई, क्या होगा इसका सही आंसर? वेरी गुड। यहां पे मुझे दो चीजें बतानी है, याद रखना। सर ये जो सबसे छोटी कोशिकाओं के बारे में पूछा है ना, तो पेपर में यहां से आपके पांच अलग-अलग सवाल हैं, पांच सवाल, और ये पांचों सवाल मैं आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनना। तो अच्छा, अमीबा के साथ जा रहे हो क्या? एलॉन मस्क अपनी गाड़ी के साथ तैयार है, एलॉन मस्क गाड़ी वाले भैया, यहां पे आपका आंसर बिल्कुल सही है, ध्यान से सुनना। सर सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? तो जितने भी लोग माइकोप्लाज्मा के साथ हैं वो सही हैं। अब जरा आंसर देखो, सर अगर सबसे आपसे पूछ ले कि सर सबसे छोटी कोशिका कौन सी है, सबसे छोटी कोशिका, तो प्लीज याद रखना वो है सर माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा। अब सर ये तो हो गया सबसे छोटी कोशिका। अब आपसे पूछ लिया मानव शरीर में सबसे छोटी कौन सी है, प्लीज मेरे क्वेश्चन ध्यान से सुनते जाना, मैं जानबूझ के यहाँ पे एक साथ ही बता दे रहा हूँ जिससे कंफ्यूजन ना हो। सबसे छोटी कोशिका तो आपकी हो गई सर माइकोप्लाज्मा, इसमें कोई दो राहें नहीं है। लेकिन मानव शरीर में अगर सबसे छोटी पूछ ले तो क्या बताओगे सर? मानव शरीर में सबसे छोटी कोशिका कौन सी हो जाएगी सर? वो हो जाएँगे आपके शुक्राणु, यानी कि वहाँ पे मैं स्पर्म सेल की बात करूँगा। दो क्वेश्चन हो गए। अब सर तीसरे क्वेश्चन पे आने से पहले एक चीज और, ये जो माइकोप्लाज्मा आपने बताई ये सर है क्या? प्लीज याद रखना माइकोप्लाज्मा एक्चुअली क्या है, ये सर आपके बैक्टीरिया में, बैक्टीरिया में, ठीक है, बैक्टीरिया। ये पेपर का पूछा हुआ सवाल है तो मैंने बता दिया। इसके बाद आपसे पूछ सकता है कि सर सबसे लंबी कोशिका कौन सी है, सबसे लंबी कोशिका। तो सबसे लंबी कोशिका में गलती मत कर देना बेटा, सबसे लंबी हमेशा चाहे वो अपने शरीर की पूछ लो कोई भी पूछ लो, वो सर होगी तंत्रिका, यानी कि यहाँ पे मैं नर्व सेल्स यहाँ पे न्यूरॉन्स की बात कर सकता हूँ। क्लियर? नर्व सेल्स यानी कि ये हो गया आपकी तंत्रिकाएँ। अब सर सबसे बड़ी पूछ ले तो सबसे बड़ी कोशिका, तो मां साहब सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होगी? इसके लिए आप याद रखोगे शुतुरमुर्ग का अंडा, अंग्रेजी वाले बिल्कुल that's right, शुतुरमुर्ग का अंडा, यानी कि अंग्रेजी में लिख देता हूँ मैं ऑस्ट्रिच का एग। अगला सवाल सर, शुतुर का मुर्गा अंडा, शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ा है, हमारे शरीर में सबसे बड़ा कौन सा भाग होगा? तो सॉरी सबसे बड़ा कौन सा होगा सेल? तो यहाँ पे याद रखिएगा अगर फीमेल्स की बॉडी की हम बात करें तो वहाँ पे क्या होता है, अंडप, ओवम जिसे हम कहते हैं। I guess ये सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। इसके बाद अगले पॉइंट पर ये चल सकते जब होगी श्रद्धा will let you know. चलो अगले पार्ट पर आते हैं। तो ये हो गया माइकोप्लाज्मा। अगला सवाल है the temperature of a liquid is 32 degree Fahrenheit, what is the temperature in Celsius scale? Question है एक द्रव का तापमान 32 डिग्री फ़ारेनहाइट है, एक तापमान सॉरी एक द्रव्य का तापमान 32 डिग्री फ़ारेनहाइट है, आपको बताना ये डिग्री सेंटीग्रेड में कितना होगा। जल्दी इसका सवाल का जवाब देंगे, उसके बाद मैं इसी में दूसरा क्वेश्चन और पुट अप करूँगा। जल्दी। अरे वाह उजैर बहुत बढ़िया, एग ऑफ ऑस्ट्रिच बिल्कुल ठीक। इसका जवाब दो फटाफट। सब 32 डिग्री फ़ारेनहाइट बता रखा है, डिग्री सेंटीग्रेड में कितना होगा? रतन का आंसर आया 212, बंदूकबाज फौजी का फौजी का आंसर आया दो हजार दो सौ बारह। ओके, तो ए और बी में कंपटीशन चल रहा है, कुछ लोग डी के साथ भी हैं, 100 के साथ अभी तक कोई नहीं आया।
मास्टर साहब सुन लो, इसके लिए एक फॉर्मूला है जो सबको याद रखना है, ये पेपर में पूछा जा सकता है। सुनो, फॉर्मूला है सी बाई फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस अपॉन नाइन। अब सर अगर मैं इस फॉर्मूले को लगाऊं तो जरा सोचो सोचो सोचो, क्या वो पेड़ है, चादर ओढ़े यहां खड़ा कोई, यहां पर सर सी अपॉन फाइव बराबर एफ की वैल्यू कितनी है सर बत्तीस, बत्तीस में से बत्तीस अगर गया कितना बचा जीरो, तो सिंपल सी बात सर सी की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी जीरो। तो सही आंसर क्या हो गया जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो जितने भी लोग यहां पर बी के साथ गए हैं, गोविंद, then क्षितिज बिल्कुल बहुत बढ़िया, then क्षितिजा, इसने, then Ashutosh, जितने भी लोग यहां पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के साथ गए थे वो बिल्कुल सही थे। कृष्णवंशी सही है ना, रागनी पीडीएफ जैसी क्लास फिनिश होगी तो exampur का जो मेन टेलीग्राम चैनल है वहां पर मिलेगी। क्लियर? तो ये चीज आपको भूलनी नहीं, ये क्या है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है टेक्निकल हरियाणा। अब यहां पे मुझे एक सवाल बताओ सर, मेरा सवाल ये है कि डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट किस पर बराबर होंगे? पहला सर बत्तीस डिग्री पर, दूसरा चालीस डिग्री पर, तीसरा माइनस चालीस डिग्री, चौथा जीरो डिग्री। सवाल है मेरा किस ताप पर डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होते हैं? और यह चीज पेपर में कई बार पूछ ली जाती है, जल्दी प्लीज, कई बार ये पेपर में पूछी गई है। कौन सा ताप ऐसा है जिसमें डिग्री फ़ारेनहाइट और डिग्री सेंटीग्रेड बराबर होंगे? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये, पेपर के लिए मोस्ट फेवरेट सवालों में से है। तो देखो आंसर आ चुका है टू सेवेंटी को चेंज करें बेटा, अभी करते हैं दो मिनट को, पहले इसका आंसर दो। माइनस फोर्टी, बहुत बढ़िया। Technical, then Rohit, Elon Musk, Elon Musk seriously man, ठीक है। तो गोविंद, जितने भी लोग यहाँ पे माइनस फोर्टी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल ठीक है, प्लीज इस चीज को भूलेंगे नहीं। माइनस फोर्टी ये वो टेम्परेचर है जिसपे डिग्री सेंटीग्रेड और डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होते हैं। कई बार पूछा जाता है फोर्टी का आंसर मत लगा देना, माइनस चालीस आंसर होगा। अब सर एक तो ये हो गया इंपॉर्टेंट, इसी में से एक चीज और इंपॉर्टेंट है और ये आप लोगों को याद रखना पड़ेगा सर, 0.01 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी यानी वाटर कितनी अवस्थाओं में होगा? पानी कितनी अवस्थाओं में होगा? ये पेपर में कई बार पूछा गया है, तो मैं चाहता हूं आप लोगों से आंसर। पहला है एक अवस्था, दूसरा है दो अवस्था, तीसरा है तीन अवस्था और चौथा है चार अवस्था। अब अवस्था का मतलब क्या है सर? इंग्लिश में मैं लिख देता हूं, in how many states water is possible. अब ये मत कह देना कि सर वेस्ट बंगाल में और कर्नाटका में, पांच और नौ, पांच और नौ बेटा क्या, वो बेटा फॉर्मूला है C by five is equal to F minus thirty two upon nine, जहां पे सी का मतलब डिग्री सेंटीग्रेड है, सेल्सियस की बात करें, एफ फ़ारेनहाइट है। खैर, तो आंसर आना शुरू हो चुके हैं। कुछ लोग कह रहे हैं दो, कुछ लोग कह रहे हैं तीन, टेक्निकल हरियाणा तीन के साथ हैं, Subhash we have with two, ठीक है सर। दो और तीन में टफ कंपटीशन चल रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं चार अवस्था होंगी सर, कुछ भी कर लो चार ही होंगी, ठीक है। अब सर जरा सोचो कि मैंने क्या किया, 0.01 डिग्री सेंटीग्रेड की बात कर रहा हूं। अब ये उदाहरण अपने घर से भी ले सकते हो। मान लो मैंने क्या किया, पानी लिया और मैंने फ्रीजर में जमा रखा है। अब देखो पेपर में भी आपको क्या करना है, पेपर में भी आप लोग इन्हीं एग्जाम्पल्स के सहारे इनको आंसर देना, ये पेपर में कई बार पूछ लिया जाता है। मैंने क्या किया, मैंने बर्फ को अभी अभी फ्रीजर में से निकाला। सब लोग एक्सपेरिमेंट करके देखो, फ्रीजर में से बर्फ को निकालूंगा तो बर्फ कैसी होगी सर? बर्फ होगी ठोस अवस्था में, तो एक अवस्था तो ठोस हो गई, ठीक है। जैसे ही मैंने बर्फ को निकाला, बर्फ को निकालते क्या हुआ, वो तरल हो गई। क्या हो गया, लिक्विड में कन्वर्ट होना शुरू हो गई, क्योंकि उसमें पानी रिस रहा है। तो इसका मतलब कितनी हो चुकी हैं, दो अवस्थाएं। लेकिन मास्टर जी अभी भी सोनवीर चाहर, सोचो कि मैंने क्या किया, बर्फ को निकाला है, ठोस अवस्था में था, पानी रिसना शुरू हुआ, तरल हो गया। लेकिन जब फ्रीजर में निकाला उसमें गैस भी तो है, धुआं सा निकलता रहता है, यानी कि सर वो कौन सी अवस्था हो गई, इसका मतलब सर यहां पे गैस भी है। तो इसी वजह से ये जो ताप है इसको बोला जाता है बेटा त्रिक बिंदु। इसको क्या बोलोगे, इसे बोलोगे त्रिक बिंदु, जिसको ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर भी कहा जाता है, ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर। तो पेपर में ये गलती नहीं करेगा कोई भी, याद रखना वो तीन अवस्थाएं होंगी, सॉलिड भी, लिक्विड भी, गैस भी। इलॉन मस्क पता रहना चाहिए, आपकी गाड़ी में चलेगा ये, ठीक है। तो जनता जनार्दन याद रहेगा कि कितनी अवस्था होती है सर, वो होती है तीन अवस्था। अब आप कहेंगे मास्टर साहब ये तो बता दो चौथी अवस्था कौन सी है, तो चौथी अवस्था पेपर में पूछ लिया जाता है, ये जीडी का ही पूछा हुआ सवाल है। क्या सर? नहीं सॉरी, ये एमटीएस का पूछा हुआ सवाल था। फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर क्या होती है सर, चौथी अवस्था कौन सी है, जल्दी से मुझे आंसर देंगे। देखो एक हो गई ठोस, तरल, गैस, सर ये तो तीन अवस्था हुई, सर चौथी अवस्था का नाम बताओ फटाफट, कौन बताएगा मुझे जल्दी। Very good Uzair, hats off. चौथी अवस्था मास्टर साहब होती है प्लाज्मा, चौथी अवस्था होती है प्लाज्मा। मैं क्वेश्चन के पोस्टमार्टम तक कर दे रहा हूं, एक भी सवाल मिस नहीं होना चाहिए, क्लियर? प्लीज याद रखना चौथी अवस्था कौन सी है, वो है सर प्लाज्मा। अगला, तो ये तो हो गया सर तापमान का कन्वर्जन। अगले सवाल पे आते हैं, वीनस फ्लाई ट्रैप किससे संबंधित है?
वीनस फ्लाई ट्रैप किससे संबंधित है? सर प्लांटे यानी पौधे वाला संघ, एनिमले या आपका जंतु जगत, फंगाई, प्रोटिस्टा। जल्दी से मुझे बताएंगे वीनस फ्लाई ट्रैप किससे संबंधित है, जल्दी। और हां, ये सवाल आपको देखने को मिल जाएंगे क्योंकि वीनस फ्लाई ट्रैप पेपर में पूछा जा चुका है, पिक्चर प्लांट पूछ सकता है। जल्दी। बोस आइंस्टीन अलग अवस्था है, बिल्कुल। चौथी अवस्था बेटा प्लाज्मा है, बिल्कुल सही कह रहे हो। श्रवण, आपका शायद थोड़ा कमेंट लेट आ रहा है, एक बार रिफ्रेश करो। अब इसका सर ये जो आपने बताया ना वीनस फ्लाई ट्रैप, ये क्या है सर? ये है पादप जगत से संबंधित, यानी प्लांटे से। तो मैं लिख भी देता हूं, वीनस फ्लाई ट्रैप किससे संबंधित हो गया सर? ये आपका पादप जगत से संबंधित है। अब क्या सर ये कैसा दिखता है तो जरा देख लेते हैं। पादप जगत में ये है वीनस फ्लाई ट्रैप। इसके लिए मैंने वीडियो बना रखी थी, अब वीडियो भी दिखाने के लिए उतना टाइम नहीं क्योंकि अपने पास जीडी का पेपर है, किसी दिन देखेंगे वीडियो। तो मास्टर जी जरा ध्यान से सुनना, ये वीनस फ्लाई ट्रैप क्या करता है, नाम से ही समझ में आता है। देखो ये मक्खी है, ये मैंने वीडियो ऐसे बना रखी है, ये मक्खी आती है और यहां पे बैठ जाती है। जैसे यहां पे मक्खी बैठेगी ये क्या करेगा, मक्खी को पकड़ लेगा। अब मक्खी को क्यों पकड़ रहा है, इसके पीछे भी कारण है, पेपर घुमा के पूछ सकता है कि सर ये जब मक्खी को पकड़ ले रहा है वीनस फ्लाई ट्रैप, इससे होगा क्या, ये मक्खी में से बेटा निकालेगा नाइट्रोजन। क्या करेगा, ये मक्खी में से बेटा निकालेगा नाइट्रोजन। क्यों निकालेगा नाइट्रोजन? क्योंकि सर ये जिस मिट्टी पे मौजूद है, जिस मिट्टी पे ये वीनस फ्लाई ट्रैप पौधा है, उस मिट्टी में नाइट्रोजन की बेटा कमी है। नाइट्रोजन की कमी है तो ये क्या करता है, इन कीटों को पकड़ता है और कीटों में से क्या करेगा, नाइट्रोजन निकालेगा, जिससे उसका जो शरीर है वो सही अवस्था में बना रहे। ऑब्वियसली बात है कि पौधों का भी शरीर ही होगा, है ना। तो ये चीज प्लीज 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 भूलेगा मत। तो वीनस फ्लाई ट्रैप क्या है, ये सब प्लांटे हो गया, करेक्ट। हवा से बिल्कुल कृष्ण जी उड़ा दीजिए। नेक्स्ट, तो अपने पास exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन है, जिसने भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी है वो प्लीज एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेंगे live paid courses, job alert, admit card, examination date, सारी की सारी चीजें। और करना क्या है, केवल प्ले स्टोर पे जाना है, exampur टाइप करना है, आपके पास इंस्टॉल बटन आएगा, इंस्टॉल करो, बस रजिस्ट्रेशन करो, स्टार्ट कर लो अपना यूज करना, ठीक है। चलो सर अगला सवाल है, food is transported through dash in the plants. पादपों में भोजन का परिवहन कौन करता है? सर ये ट्रिक मैं बता चुका हूं, मैं नहीं चाहता इसमें कोई गलती करे। अच्छा डाउनलोड है कोई, बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। जल्दी मुझे बताएंगे तो पादपों में भोजन का परिवहन कौन कर रहा है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड। सर इसकी हमने एक ट्रिक पढ़ी थी, याद है सभी को? सर वो ट्रिक क्या थी? ओके कूल, आ, अच्छा आप ही हो यो मोइनाज वीलॉग्स, ओके ठीक है, यो यो आंसर दो फटाफट। सर इसके लिए एक ट्रिक थी, और ट्रिक ये थी सर, अगर मैं जाइलम की बात करूं, देखो ज और ल, सर ये क्या बनाया, ज ल, ज ल। तो सर जो जाइलम होता है ये क्या करता है, ये सर जल यानी कि वाटर का ट्रांसपोर्टेशन करता है। हमने ट्रिक पढ़ी थी। इसी प्रकार से अगर मैं फ की बात करूं तो फ से क्या हो गया, फ्लोएम, तो ये क्या करेगा, फूड का ट्रांसफर। तो फ से फूड यानी फ्लोएम, ज से जल यानी कि वाटर। तो ये पेपर में कई बार पूछ लेता है, मैं नहीं चाहता इसमें कोई गलती करे, तो याद रखिएगा जो जाइलम है ये क्या करेगा सब, वाटर और मिनरल्स का ट्रांसपोर्टेशन, यानी जल का संवहन कौन करा रहा है, परिवहन कौन करा रहा है सर, वो है जाइलम। फ्लोएम, फ से फ्लोएम और फ से फूड, तो फूड और मिनरल्स का ट्रांसपोर्टेशन कौन कराता है सर, फ्लोएम। और ये क्या है, ये सर ऊतक हैं, टिश्यूज हैं, करेक्ट। चलो जब टिश्यूज की बात हो ही गई है तो एक और सवाल, फिर जो आप ऊतक की बात कर रहे हैं टिश्यूज, तो सर ऊतक के अध्ययन को क्या कहेंगे, जल्दी मुझे आंसर देंगे। मैं क्वेश्चन के पोस्टमार्टम तक चला जा रहा हूं, जो जो सवाल पेपर में पूछे जा सकते हैं, जल्दी मुझे आंसर देंगे। सर फटाफट मुझे बताओ कि जो ये हम बात कर रहे हैं किसकी, ऊतक की, इसके अध्ययन को क्या बोलोगे सर, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे हिस्टोलॉजी। क्या है सर, इसको आप बोलोगे हिस्टोलॉजी। तो प्लीज याद रखो, साइटोलॉजी है वो सेल की स्टडी है, हिस्टोलॉजी है वो ऊतकों का अध्ययन है। क्लियर? चलो अगला सवाल, ये फ्लोएम हो चुका है। Next, direction of heat flow depends on what, ऊष्मा प्रवाह की दिशा किस पर निर्भर करती है? ये रहे आपके पास चार ऑप्शंस। बेटा नहीं, कार्डियोलॉजी कैसे कह सकते हो, कार्डियोलॉजी बेटा हृदय का अध्ययन है, क्योंकि हमारे हृदय में क्या है, हमारे हृदय में कोशिका, सॉरी जो आपकी पेशियां हैं वो कौन सी हैं, कार्डियक। तो कार्डियक मसल से वो वर्ड आया कार्डियक। मनीष, प्रेम मोहब्बत थोड़ी देर में, पहले आंसर। एनर्जी, रतन कह रहे हैं डेंसिटी, सत्यम है तापमान के साथ। आ, तो हमारे पास सारे ऑप्शन आ गए हैं। मास्टर साहब जरा समझ लेते हैं। सर एक बात बताओ, ये जो हम हीट की बात करते हैं, ऊष्मा की, ये कहां से कहां जाएगी कैसे पता लगेगा? बहुत छोटा सा और सिंपल सा एग्जाम्पल है। मान लो मैंने क्या किया, ये हाथ बनाया। अब आप ये मत कहना कि सर ये कैसा हाथ है, ऐसा लग रहा है फालेज मार गया हाथ। तो बेसिकली मान लो ये हाथ है और हाथ के ऊपर मैंने क्या किया सर, यहां पे रख दी मैंने बर्फ, ठीक है। अब मैंने यहां पे बर्फ रखी तो एग्जाम्पल के तौर पर समझना, मान लो मेरा हाथ जो है वो हाईएस्ट एंड पर है, मतलब मेरे हाथ का जो तापमान है सिंपल सी बात है बर्फ से ज्यादा ही होगा। मैं यहां पे कण बना देता हूं मॉलिक्यूल्स, ये काले रंग का पेन लिया मैंने और इसके अंदर मैंने बनाया कण, कण बना लेता हूं मैं किसके, ऑरेंज कलर के, ठीक है सर। ये कण मौजूद हैं, अब देखो ये क्या है, ये है मेरा हाथ, और ये क्या है, ये है सर बर्फ। बर्फ होगी सर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर, और हाथ मान लेता हूं मैं कि सर हमारा है पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड, एक उदाहरण है क्योंकि हाथ मेरा ज्यादा टेम्परेचर पर। अब सोचो क्या होगा, इसके पीछे का कारण जो समझना कि सर ये बर्फ क्यों पिघल जा रही है, मेरा हाथ क्यों नहीं जम जा रहा, क्यों? क्योंकि सर ये जो हाथ है मेरा, हमारा हाथ एक तरह से सॉलिड फॉर्म, इसके अंदर से जो कण मौजूद है वो अपनी जगह कंपन कर रहे हैं। देखो इसमें क्या हो रहा है सर, कंपन हो रहा है, और जितना ज्यादा कंपन होता है, जितना ज्यादा वाइब्रेशन होता है, उतना ज्यादा तापमान होता है, उतनी ज्यादा गर्मी होती है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, यहाँ पे बहुत ज्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। बर्फ के जो कण हैं वो अपनी जगह बेटा स्थिर बैठे हुए हैं, ये पढ़े लिखे लोगों की तरह है बिल्कुल, कि वो क्लास में ना सबसे आगे कैंडिडेट वाले हैं ये, कि गुरुजी आज ये आज वो, एक ये पीछे वाले ये खुरापाती वाले हैं, एकदम मौज ले रहे हैं जीवन की, अरे मास्टर साहब मजा आ गया आज तो हवाई जहाज उड़ाऊंगा, वो वाले हिसाब के हैं ये पीछे वाले लौंडे। अब यहां पर क्या है, ये जो पीछे वाले बच्चे हैं ये कर रहे हैं शैतानी, बिल्कुल हाई टेम्परेचर पर है क्योंकि इसमें वाइब्रेशन ज्यादा है। अब ये लोग सोच रहे हैं मास्टर साहब ये लोग जीवन में मौज ले रहे हैं, मुझे लेनी है, अब मैं नहीं मानूंगा, मैं मौज लूंगा। अब यहां पर क्या है, ये जो आगे वाले बच्चे थे इनमें भी धीरे धीरे शैतानी करने का मन कर रहा है कि मैं भी शैतानी कर लूं, मैं भी कर लूं। अब धीरे धीरे क्या होगा, इनकी शैतानी देखते हुए इनमें भी शैतानी जाग गई। मतलब क्या हुआ सर, अब इन वाले कणों ने भी क्या कर दिया, कंपन करना शुरू कर दिया। देखो ध्यान से, इन्होंने भी क्या किया, वाइब्रेशन करना स्टार्ट कर दिया। अब ये वाइब्रेशन कब तक होगा, ये वाइब्रेशन तब तक जाएगा जब तक कि पूरी की पूरी क्लास एक लेवल पे ना पहुंच जाए। तो यहां पर भी क्या हो रहा है, याद रखना, जो हीट है वो कैसे आती है सर, ये जो मॉलिक्यूल्स के वाइब्रेशन हो रहे हैं, तो ये वाइब्रेशन होने की वजह से क्या हुआ, इनमें भी वाइब्रेशन हुआ। कब तक आई, मास्टर साहब जाने मौज लीजिए मैं लूंगा। अब यहां पर क्या हो रहा है, इस वाले पार्ट में देखा जाए तो ये लेवल जो है ये तब तक इंक्रीज होगा जब तक कि दोनों का लेवल बराबर ना हो जाए, यानी कि दोनों का टेम्परेचर बराबर ना हो जाए। तो यहां पे हीट किस पे डिपेंड कर रही है बेटा, हीट की बात करें तो हीट डिपेंड कर रही है टेम्परेचर पर। इसी वजह से हम कहते हैं कि heat always flows from high temperature to low temperature. Heat हमेशा क्या होती है, हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर पर, यानी कि उच्च ताप से निम्न ताप की ओर, उच्च ताप से निम्न ताप की ओर हमेशा आपकी हीट जाएगी। यानी कि सर क्या उच्च ताप से निम्न ताप, जरा देखो क्या हो रहा है सर, इनमें देखूं तो क्या है सर, तापमान पे डिपेंड कर रही है, यानी टेम्परेचर पर। आएगा इसी वाला पॉइंट क्लियर हुआ सब लोग, ठीक। तो यहां पर किस पे डिपेंड कर रही है सर, ये डिपेंड कर रही है टेम्परेचर पर, यानी कि तापमान पर। चलो बढ़िया, इतनी चीज सबको समझ में आई, जल्दी से थम्स अप दे दो। Is it clear? इतनी चीज क्लियर हुई? जल्दी से मुझे थम्स अप चाहिए। अब Thums Up, Coca Cola, Sprite, lassi सब कुछ चलेगा, लेकिन एनर्जी मेंटेन करने के लिए मुझे सब लाइक फटाफट। चलो technical Haryana, I can be in any category. चलो अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। Dash is the largest animal phylum, सबसे बड़ा जंतु संघ कौन सा है?
टेक्निकल दोनों कैटेगरी में। Okay thank you, cool, okay thank you. बस यही तो है जो ये एकदम ना एनर्जी बूस्टर की तरह काम करता है। चलो फटाफट क्वेश्चन है मेरा, dash is the largest animal phylum, कौन सा सबसे बड़ा जंतु जगत होगा? अब सर इनमें से अगर मैं बात करूं तो ये हम लोग जानते हैं अच्छे से, वो बेटा लेटेंट हीट का लॉजिक है, that's true कि लेटेंट हीट देखो क्या होती है, ऐसा टेम्परेचर जहां पर बिना टेम्परेचर के कन्वर्जन के, बिना टेम्परेचर के चेंज के भी क्या हो रहा है, स्टेट चेंज हो जाती है, राइट। तो बस वो एग्जाम्पल था जहां पे मुझे समझाना था कि कैसे, कैसे हीट का ट्रांसफर हाई टेम्परेचर लो टेम्परेचर पे हो रहा है। चलो वापस आते हैं अपने पॉइंट पर। तो सर लार्जेस्ट एनिमल फाइलम कौन सा होता है? सर वो होता है आर्थ्रोपोडा। कौन सा होता है सर? प्लीज जितने भी लोग यहाँ पे डी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। सबसे बड़ा संघ है आर्थ्रोपोडा, जहां पर आप कीटों की बात कर सकते हैं, इंसेक्ट्स की बात कर सकते हैं। मैंने एक इमेज भी लगा रखी है, जरा देख लेते हैं। सर ये यहां पर अगर इनकी बॉडी की बात करें तो देख रहे हैं यहाँ पे पंख मौजूद हैं, इनकी लेग्स देखो, राइट। तो बेसिकली ये क्या है, आर्थ्रोपोडा। और आर्थ्रोपोडा संघ जो है ये सबसे बड़ा संघ है। मैमल सबसे बड़ा संघ नहीं है बेटा, जो मैमलिया कह रहे हैं, मैमेलिया में तो हम लोग भी आते हैं, स्तनधारी जीव में हम लोग भी आते हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो संघ है बेटा वो आपका आर्थ्रोपोडा है, यानी ऑप्शन नंबर डी, जिसमें आपके कीट आते हैं। क्लियर? चलो, हेलो प्रियंका, जय हिंद। ठीक, इतनी क्लियर हो चुकी है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। अगला है dash regulates muscular movement for the locomotion. कौन सा भाग ऐसा है जो चलन के लिए पेशीय गति को नियंत्रित करता है? पहला ऑप्शन है सेरिबेलम, जिसको हम बोल रहे हैं अनु, अनुमस्तिष्क, दूसरा है मेडुला, तीसरा है थैलेमस और चौथा है सेरिब्रम। फटाफट मुझे आंसर देंगे, कौन सा सही आंसर होगा जल्दी। रोहान आएगा साहब थोड़े से पीछे जा रहे हैं, एक बार प्लीज रिफ्रेश करो जल्दी से, आप लाइव वाले पार्ट में आओ, बहुत पीछे वाले क्वेश्चन पे आप। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं जल्दी से सेशन को लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल जूली, आप अपनी तरफ से बेस्ट दीजिए, बस जल्दी से मुझे आंसर देंगे। सर मस्कुलर मूवमेंट कौन रेगुलेट कर रहा है लोकोमोशन के लिए? क्या वो सेरिबेलम है, मेडुला है, थैलेमस है या सेरिब्रम है? एक ही साथ जा रहे हैं। हेलो सम्राट, राम राम सत्यम, सेरिबेलम। अब देखो यहां पर ना कुछ लोगों को डाउट हो रहा है कि सर वो सेरिबेलम होगा या सेरिब्रम होगा या मेडुला होगा, क्योंकि थैलेमस वाला पार्ट तो हमें पता है सर, वो टेम्परेचर का रेगुलेशन एंड ऑल वो अलग हो गया। मास्टर साहब इसमें गलती कोई मत करना, ध्यान से सुनना मेरी बात। यहां पे एक तो शब्द है सेरिब्रम, सेरेब्रम, ठीक, एक नाम है सर सेरिबेलम, सेरिबेलम। सर इसमें मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, ये वाला शब्द देखो, बेल, बेल। ये ट्रिक ना पेपर में बहुत इजी है, क्योंकि वैसे तो आपको याद हो गई, अगर कभी भूल जाते हो, कंफ्यूजन होता है तो ट्रिक याद रखना, B A L, bell, balance, right. तो ये जो बैलेंस है वो कौन देखता है? सेरिबेलम। सेरिब्रम ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, largest part of the brain. Paper में पूछ लेता है सबसे बड़ा भाग कौन सा है, वो है सेरिब्रम, जो कि सोचने के लिए, तर्क शक्ति यानी कि रीजनिंग में, इन सभी में जो हेल्प करता है वो है सर सेरिब्रम। लेकिन सेरिबेलम आपको बॉडी को बैलेंसिंग दे रहा है, बॉडी को पोस्चर दे रहा है, जिसकी वजह से आप ढंग से चल पा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा सब प्रेम, घृणा, क्या अरे मास्टर साहब जी आज मुझे सुंदर लग रही है, अब मजा आ गया, अब तो मुझे ना कैसे करके सिलेक्शन ले लेना हो, जाते ब्याह करूंगा। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है कि सर ये जो प्रेम भाव आ रही है, मास्टर साहब जे मुझे बुरा बुरा लगे हुए है, क्या करूं आपको बता दूं, कूटूंगा हो जाए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है सर, यहाँ पे गुस्सा आ रही है, तो गुस्सा, प्रेम, ये सारी की सारी जो भावनाएं कौन डील करता है सर, ये डील करते हैं हाइपोथैलेमस। प्लीज याद रखिएगा हाइपोथैलेमस बहुत ही छोटा भाग होता है, लेकिन आपको मैं पहले बता चुका हूं मास्टर की भी मास्टर ग्रंथि हाइपोथैलेमस। तो हाइपोथैलेमस आपके इमोशंस को कंट्रोल करेगा, सेरिब्रम तर्क शक्ति या फिर याददाश्त, ये सब कौन देखता है सर, वो है सेरिब्रम। सेरिबेलम की बात करो, बेल, बॉडी के बैलेंसिंग कौन देखेगा सर, वो है सेरिबेलम। अब एक चीज और रह गई, अब ये है सर मेडुला ऑब्लांगाटा, मेडुला ऑब्लांगाटा। अब ये प्लीज याद रखना, ये हिंदी और इंग्लिश में नाम एक ही है, ठीक है, मेडुला। अब सर ये मेडुला क्या करता है, ये पेपर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, क्योंकि पेपर में मैक्सिमम क्वेश्चन यहां से पूछता है। सर ये मेडुला ऑब्लांगाटा क्या होता है? सर मेडुला ऑब्लांगाटा ये वो वाला भाग है जो उन सभी चीजों को कंट्रोल कर रहा है जो मेरे कंट्रोल से बाहर है। फॉर एग्जाम्पल, हम बहुत देर से अभी पढ़ाई कर रहे हैं, ऑलमोस्ट चालीस मिनट हो गए, हमने कहीं बीच में ये नहीं सोचा अरे मास्टर साहब सांस तो मैंने ली नहीं, मत तो नहीं आऊंगा। तो यहां पे क्या हो रहा है सर, मैंने अभी तक सांस नहीं ली है, कहीं मैं मर तो नहीं जाऊंगा, ऐसा कहीं सोचा क्या हमने? नहीं सोचा। क्यों? क्योंकि सर बैक एंड पर ये अनैच्छिक क्रियाएं जो होती हैं उनको कंट्रोलिंग करता है। वो कौन है सर? वो है बेटा मेडुला ऑब्लांगाटा। तो मेडुला ऑब्लांगाटा क्या करेगा, मेडुला ऑब्लांगाटा उन सभी चीजों को कंट्रोल करेगा जो हमारे इच्छा के हिसाब से चली नहीं रही, जैसे कि छींक आना, उल्टी आना। तो पेपर में कभी भी आपसे पूछ ले छींक आना, उल्टी आना, ऐसी कोई चीज जो मेरे कंट्रोल के बाहर है, वो कौन देख रहा है? वो सर मेडुला ऑब्लांगाटा है। I guess ये पॉइंट क्लियर हुआ, ठीक है। अब क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वेश्चन में क्या पूछा सर, कौन मस्कुलर मूवमेंट देख रहा है लोकोमोशन के लिए, यानी चलने फिरने के लिए, बॉडी की बैलेंसिंग, बेल बैलेंस। देखो क्या है सर, वो है सर सेरिबेलम। क्लियर हुआ? तो यहां पे सही आंसर क्या है? The correct answer is cerebellum. तो हमारा मस्तिष्क है वो तीन भाग में विभाजित है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। Fore brain, mid brain, hind brain. तुम्हारे पश्च मस्तिष्क है हिंड ब्रेन, उसमें होता है मेडुला ऑब्लांगाटा, जो क्या कर रहा है, उन सभी चीजों को कंट्रोल कर रहा है जो मेरे कंट्रोल के बाहर है। क्लियर?
I guess ये सब चीजें क्लियर हुई। हाँ बिल्कुल technical Haryana, you are right. Hypothalamus love, hate, temperature controlling, ये सब देखता है, बिल्कुल सही। कूल। ब्रेकअप हो जाना मतलब ब्रेकअप जरूर कर लो, मास्टर बता रहे हैं ऐसे ना, निकल के आएँगे पिट्टी करके वापस आ जाएँगे, ब्रेकअप। चलो इतनी क्लियर हो गई। नेक्स्ट, इनवॉलेंट्री एक्शन in our body are controlled by dash. बहुत ही ज्यादा जरूरी सवाल, अभी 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 मैंने आपको बोला कि सर ये पेपर में कई बार पूछ लेता है। हमारे शरीर में अनैच्छिक क्रियाएँ कौन नियंत्रित कर रहा है? चार ऑप्शंस हैं, फटाफट। अब मेरे ख्याल से कोई गलती नहीं करेगा। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं प्लीज सभी से ना मुझे Thums Up, Sprite, Coca Cola चाहिए। अब ऐसा भी नहीं कि सर ऑल क्लियर का मतलब मास्टर सबका चूड़ेगा ऊपर से, ऐसे भी नहीं करना है। चलो love from my end also. Samrat, अच्छा दिख नहीं रहे इसका सेरिब्रम बेटा अभी अभी बताया है, अब गलती करोगे पिटोगे, पिट्टी पिट्टी कर दूँगा मैं सही में। सुनो ध्यान से बेटा, सेरिब्रम अभी आपको बताया ये सबसे बड़ा भाग है, लार्जेस्ट पार्ट, जो क्या क्या देख रहा है सर? आपके स्टोरेज, किसकी स्टोरेज सर? याददाश्त की बात कर रहा हूं, मेमोरी का स्टोरेज, जैसे पेन ड्राइव होती है, हार्ड डिस्क होती है, वैसे ही आपके दिमाग में डेटा सेव है ना, कहाँ है वो सर? यहीं पे है। तर्क शक्ति, रीजनिंग पावर, ये सब सेरिब्रम देखता है। बेल आपको बता चुका हूं, बैलेंस। मेडुला ओब्लांगाटा है बेटा जो अनैच्छिक क्रियाएँ देख रहा है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा बेटा डी। प्लीज प्लीज इसमें गलती मत करना। अनैच्छिक क्रियाएँ कौन देखता है सर? वो है मेडुला ओब्लांगाटा। ठीक, चलो इतनी क्लियर हो चुकी है, आगे बढ़ेंगे। मास्टर साहब अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अब सवाल हम ले लेते हैं फिजिक्स के, है ना? तो फिजिक्स का फटाफट से जल्दी जल्दी आंसर देंगे। ये चीज, मानव दृश्य प्रणाली द्वारा अनुभव किए जाने वाले प्रकाश को मापने के विज्ञान प्रकाश मिति का मूल एसआई मात्रक क्या है? What is the basic SI unit of photometry, the science measuring the light as perceived by the human visual system. अब सर ये मैंने वो सारे सवाल रखे हुए फिजिक्स के, 74 क्वेश्चंस हैं और 72 या 74 के अप्रॉक्स हैं जो ऑलरेडी आपके जीडी वाले पेपर में पूछे जा चुके हैं। तो ये मैंने सारे सीक्वेंस ऑर्डर से लगाए हुए हैं। फटाफट इन 70 क्वेश्चनों को देखते हैं। उसके बाद फिर मेरे पास मिक्स क्वेश्चन है जो आने की पूरी पूरी संभावना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे, एक भी नहीं छूटना चाहिए। सीक्वेंस ऑर्डर में लगा रखा है 1 2 3, आपका पीडीएफ आएगी, इसे रिवाइज जरूर कर लेना। पुरानी दो क्लास की इसकी सारे के सारे जीडी के पेपर आपके पास हो जाएँगे, कहीं किताब नहीं देखनी पड़ेगी, नेट पे तो मिल ही नहीं रहे हैं वैसे भी, राइट। चलो आ जाते हैं सर, मोल की बात करते हैं। मोल क्या है सर? कोई भी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस कितनी अवस्था में है, कितना है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, वो है सर मोल। केल्विन सर ये क्या बताता है? ताप के बारे में, यानी कि मास्टर साहब ये बताएगा टेम्परेचर के बारे में। एम्पियर सर, एम्पियर किसके बारे में बताएगा सर? करंट, विद्युत ऊर्जा। लेकिन ज्योति तीव्रता की बात करें, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, सर वो क्या है? वो है कैंडेला। तो सही आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी। बहुत बढ़िया। तो Shivani, Nisha, Ashish, Elon Musk, Elon Musk आप टेम्परेचर के साथ मत जाओ, यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? कैंडेला। क्लियर, बढ़िया। नेक्स्ट जनता जनार्दन, अगला सवाल, दूसरा सवाल है आपका 19 फरवरी का 2019। फटाफट जल्दी जल्दी आंसर देंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं अपने पास। ये 70 क्वेश्चन वो हैं जो जीडी में पूछे जा चुके हैं फिजिक्स से।
निम्नलिखित में से किस मात्रा की इकाई मीटर पर सेकंड का उपयोग किया जाता है? अब सर सिंपल सी बात, दूरी की बात करूँगा तो सर क्या है मीटर, संवेग क्या होता है सर, पी से बताएँगे, ये गुणनफल है आपका मास का और वेलोसिटी का, यानी द्रव्यमान का और वेग का। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक तो ये आपका हो गया मास, तो मास कैसे बताएँगे, मास बताएँगे सर हम केजी से, velocity metre per second, right sir. त्वरण ये क्या हो गया, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, लेकिन वेग की बात करो सर ये क्या है, मीटर पर सेकंड, इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ए। तो जितने भी लोग ए के साथ थे बिल्कुल सही है। अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसे मापने के लिए रक्तदाब मापी का इस्तेमाल किया जाता है? अब यहाँ पे सर दो चीजें, एक तो रक्तदाब मापी, दूसरा एक नाम और पूछ सकता है स्फिग्नो मैनोमीटर। तो ये प्लीज याद रखिएगा, स्फिग्मोमैनोमीटर का इस्तेमाल करते हैं रक्तदाब मापने के लिए। अब सर पेपर में क्या पूछेगा, इस वाले पेज पर आते हैं सर, ये पेपर में पूछ लेता है तो कि स्फिग्मोमैनोमीटर क्या करेगा, ब्लड प्रेशर मापेगा। लेकिन बायो के क्वेश्चन पे आ जाते हैं सर, ये जो बीपी है ना, रक्त रक्तदाब की हम बात कर रहे हैं सर, ये बीपी से सवाल पूछ लेता है सर बीपी। अब मास्टर साहब जब बीपी का मतलब क्या, ब्लड प्रेशर की बात, ब्लड प्रेशर की सर दो रीडिंग आती हैं, कौन कौन सी दो रीडिंग है सर? ब्लड प्रेशर की दो रीडिंग्स हैं, एक तो सर होती है 80 और दूसरी होती है 120, जो कि कुछ इस तरीके से लिखा रहता है 120/80। ये हमें रीडिंग याद रखनी पड़ेगी, पेपर में पूछी जाती है। सर ये जो 120 है ये है डायस्टोलिक, ये है सिस्टोलिक, तो पेपर में पूछ लेता है सर वो रीडिंग कौन सी है, वो है सर 120 और 80। इस चीज को भूलना मत, क्लियर? एक एक चीज मैं बता दे रहा हूं जो पेपर में आ रही है, कोई गलती नहीं करेगा। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं जल्दी से सेशन को लाइक कर दें और आंसर देना शुरू कर दो। चलो ठीक, ये चीज हो गई, आगे बढ़ते हैं। सर ह्यूमिडिटी को किससे मापोगे, आर्द्रता को। सर इसको मापने के लिए हमें चाहिए हाइग्रोमीटर। हमें क्या चाहिए सर, हाइग्रोमीटर। विद्युत धारा सर करंट किससे मापते हैं सर, विद्युत धारा मापी जाएगी अमीटर से। कैसे सर, एम देखो, एम का मतलब क्या कह रहा है सर, एम का मतलब वो एम्पियर की बात कर रहा है, ऐसा मीटर जो एम्पियर माप रहा है, अमीटर। सर विंड की, पवन की बात करो, पवन का वेग कौन मापता है सर, पवन का वेग नापने के लिए हमारे पास होता है एनीमोमीटर, एनीमोमीटर। तो पवन का वेग मापने वाला कौन होता है सर, वो होता है एनीमोमीटर। प्लीज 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 एक एक चीज पूछ लेता है आपसे। हाँ बेटा आज जो पढ़ाया था ना वो स्टार्टिंग के ग्यारह क्वेश्चन वो है आपके सेम है। नेक्स्ट अगला है, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक उपकरण का उपयोग कर रहे हैं? अब सर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए क्या यूज करोगे? एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं सर, वो है आपका बैरोमीटर, राइट? क्या बैरोमीटर ऑप्शन है? बिल्कुल है। तो बैरोमीटर का इस्तेमाल करते हैं हम लोग वायुमंडलीय दाब के लिए, बिल्कुल। हाइग्रोमीटर आपका किसके लिए हो गया था? हाइग्रोमीटर बेटा वो था आपका आर्द्रता माप रहे थे, करेक्ट, ह्यूमिडिटी। नेक्स्ट अगला सवाल, भूकंप को पहचानने के लिए और उसे रिकॉर्ड करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? जल्दी सोचो। ये वाला सवाल मैं थोड़ा टाइम दूँगा क्योंकि मुझे सबसे चाहिए। सर ये जो भूकंप वाला सवाल है ना, ये कई एग्जाम में पूछ लेता है, which use to detect and record the earthquakes. तो इसमें गलती मत करना बेटा, ये क्या है? ये है बेटा सीस्मोग्राफ्स, राइट। तो सीस्मोग्राफ क्या है ऑप्शन में? बिल्कुल है ऑप्शन नंबर बी। तो सीस्मोग्राफ क्या करते हैं, ये आपके अर्थक्वेक्स को मेजर कर रहे हैं। नेक्स्ट, इसमें सर ये पावर है टेन की पावर एटीन, टेन की पावर एटीन, ये मैंने मॉर्निंग में भी बताया था सर, टेन की पावर एटीन और टेन की पावर फिफ्टीन का ये पूछा जा चुका है हमसे पेपर में। तो फटाफट मुझे बताएँगे कि इसके सही आंसर क्या होने वाले हैं। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं प्लीज जल्दी सेशन को लाइक कर दो और शेयर कर दो फटाफट। बिल्कुल बिल्कुल, वो सीस्मोग्राफ था, डेट्स करेक्ट। इसका आंसर बताओ जल्दी से फटाफट, इसका आंसर देंगे। इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी, वेटिंग। सर यहां पे गलती है, यहां पे सर टेन की पावर फिफ्टीन की हम बात करें तो ये क्या होता है, टेन की पावर फिफ्टीन वाला पार्ट आपका टेन टू the power eighteen तो हो गया आपका ये आ, एक्सा। इसके लिए सर टेन की पावर फिफ्टीन के लिए हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रीफिक्स टेन की पावर फिफ्टीन क्या होगा। तो टेन की पावर फिफ्टीन वाला पार्ट याद रखिएगा सर, वो होगा हमारा क्या, पेटा, राइट। तो एक्सा क्या था, टेन की पावर एटीन आपका हो गया एक्सा, और टेन की पावर फिफ्टीन आपका हो गया पेटा। इसी प्रकार से अगर दस की बात करोगे सर ये कहलाता है डेका। चलो नेक्स्ट, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यहां पे दो क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन तो ये सर प्रकाश वर्ष किससे संबंधित है, सबको पता है सर। प्रकाश वर्ष की बात करें ये दूरी से संबंधित हो गया, क्योंकि क्या हो रहा है सर, नाम देखो प्रकाश वर्ष, लाइट की जब हम स्पीड की बात करते हैं तो लाइट अगर निर्वात से निकाली है, प्रकाश हमने निर्वात से निकाला तो सर वो एक साल में कितना ट्रेवलिंग कर लेगा? तो सर सिंपल सी बात, स्पीड भी हम जानते हैं, कुछ ना कुछ डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे। अब सर ऐसा डिस्टेंस हम लोग क्या बता रहे हैं सर, प्रकाश वर्ष, लेकिन ये सबसे बड़ी इकाई नहीं है। पेपर में पूछा सबसे बड़ी दूरी की इकाई क्या है, तो आप लोग याद रखेंगे सर प्रकाश वर्ष क्या है, ये दूरी के लिए इस्तेमाल हो रही है, कोई डाउट नहीं है इसमें। लेकिन सबसे बड़ी यूनिट पूछ ले, सबसे बड़ी दूरी के लिए जो आप यूज कर रहे हैं वो क्या होगा सर, वो होता है आपका, जल्दी से मुझे बताएगा कौन बता सकता है इसका आंसर, दूरी का बिल्कुल सही है, प्लीज याद रखना सबसे लंबी दूरी के लिए हम लोग यूज करेंगे पारसेक। सबसे लंबी दूरी के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं बेटा, पारसेक। ये पेपर का कई बार पूछा हुआ सवाल है, ये आज मैंने मॉर्निंग में भी एप्लीकेशन में भी डिस्कस किया था, मैं यहाँ पे फिर से बता देता हूं कि ये पारसेक, ये आपको भूलना नहीं है, करेक्ट। नेक्स्ट, अरे वाह बिल्कुल सही आदित्य दुबे, टोटली करेक्ट। नेक्स्ट, हवा की आर्द्रता को आप किससे मापोगे? सर अभी अभी हमने बताया, अगर मैं हवा की आर्द्रता की बात करूँ वो किससे मापेंगे सर? हाइग्रोमीटर से, यानी humidity of air is measured by hygrometer. Sir micrometer नाम समझ आ रहा, बहुत ही छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स, सूक्ष्म की हम बात करें, क्या सर? माइक्रो, तो माइक्रोमीटर। थर्मोमीटर सर हम लोग जानते हैं किसके लिए? टेम्परेचर के लिए, ताप के लिए। लेकिन सर एक बात बताओ, यहाँ पे ये जो हाइड्रोमीटर है इसको दो पार्ट में तोड़ो। हाइड्रो सर कहीं ना कहीं लिक्विड, पानी जैसा लग रहा है। सर अगर मुझे किसी तरल पदार्थ की क्या करनी है, वहाँ पे डेंसिटी के बारे में पता लगाना है, है ना, तो वहाँ पे क्या यूज करूँगा? हाइड्रोमीटर। तो कई बार नाम से ही चीजें क्लियर हो जाती हैं। लैक्टिक, लैक्टोमीटर, सर दूध की शुद्धता मापनी है, है ना, तो वहाँ से क्या बेसिकली हम लोग यूज कर सकते हैं लैक्टोमीटर। तो कई बार ना चीजें अगर समझ में नहीं आ रही हैं, बस उसके नाम से देखो। मीटर सर मेजरमेंट के लिए यूज हो रहा है। लैक्टो, मास्टर साहब लैक्टो कहीं तो सुनो है, कहाँ सुना है सर? लैक्टिक एसिड, दूध वाला पार्ट, राइट। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे आंसर दे सकते हैं। चलो सर ये आंसर हो गए। Next, acceleration of an object is said to be dash when the object moves in a straight line and its velocity increases or decreases at regular intervals of time. ये सर आपका जो सवाल है ये है जीडी बारह सोलह दिसंबर का। किसी वस्तु के त्वरण को तब इन चार ऑप्शंस में क्या कहेंगे जब एक वस्तु एक सीधी रेखा में गति करती है और समय के नियमित अंतराल में उसका वेग बढ़ता है या घटता है। अब सर एक चीज बताओ, हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं एक्सेलरेशन की। एक्सेलरेशन क्या होता है? Acceleration is rate of change of velocity, यानी वेग की परिवर्तन दर। अब वेग की परिवर्तन दर में, वेग की परिवर्तन दर में आपसे उसमें कंडीशन और क्या बता रखी है कि एक सीधी रेखा में गति कर रहा है, समय के नियमित अंतराल में उसका वेग बढ़ता है या घटता है। तो इसको क्या बोलेंगे? एक समान त्वरण, यानी कि ये आपका क्या हो गया? Uniform acceleration, uniform acceleration, option number C. तो जितने भी लोग यहाँ पे सी के साथ थे बिल्कुल सही थे, राइट। नेक्स्ट अगले पॉइंट पर आ जाओ। Which of the following laws can be interpreted as every body remains in its state of rest or of uniform motion until and unless an external force is applied on it. यानी प्रत्येक पिंड तब तक अपनी विराम अवस्था में रहता है या एक सरल रेखा में एक समान गति के साथ अवस्था करता रहता है जब तक उसे किसी बाहरी बल द्वारा अन्यथा कार्य करने के लिए विवश ना किया जाए। ये सर कौन सा है? सर ये आपका जो है वो कौन सा है? न्यूटन का सर ये पहला नियम है। और न्यूटन के पहले नियम में ही हम यहाँ पे किसका भी डिस्कशन कर सकते हैं सर? जड़त्व वाले नियम का, जहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं। मैं गाड़ी में चल रहा हूँ, एकदम से गाड़ी रुक गई, मैं झुक गया, या फिर एकदम से आराम से रुकी हुई थी, एकदम से चलना शुरू कर दी, क्योंकि मेरे नीचे वाली जो बॉडी है वो क्या है, वो धड़, वो जिस कार में या बस में बैठा वो उसके अकॉर्डिंगली रेस्ट कर रहा है, उसी के हिसाब से चल रहा है, लेकिन अपर पार्ट थोड़ी देर बाद रुकता है, बाकी चीजें एकदम से क्या वो मूवमेंट में था और आगे वाला पार्ट एकदम से जैसे ये रुका तो क्या होगा, मैं ऐसे झुक जाऊँगा। तो बस सिंपल सा लॉजिक, वो क्या है, जड़त्व वाला पार्ट। इंग्लिश के लिख देता हूँ इनर्शिया।
इनर्शिया। नेक्स्ट, अगला सवाल है, प्रति इकाई समय में किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन दर क्या कहलाती है? देखो 8 दिसंबर का क्वेश्चन है और बच्चों वाला सवाल एकदम। क्या पूछा sir? The rate of change of velocity of an object per unit time is called what? अब सर ये क्या होगा? अभी अभी इसके बारे में बताया था। हाँ क्या कह रहे हैं, गाड़ी को, गाड़ी को उठा के पिटाई कर दोगे तुम ना, उल्टी तुम्हारी पिट्टी कर देंगे, बता रहे हैं ऐसे करके ना। चलो अब सर यहां पे आपसे पूछा rate of change of velocity, sir हमें अच्छे से पता है वो क्या होता है सर, एक्सेलरेशन, जिसकी यूनिट भी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। नेक्स्ट, किसी पिंड के संवेग को उसके निम्न के गुणनफल में परिभाषित किया जाता है। सर ये 29 नवंबर का क्वेश्चन है, आंसर। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं फटाफट जल्दी से सेशन को लाइक कर देंगे, जल्दी से प्लीज। आ, विवेक डी के साथ हैं, Kshitij, Nehu, Manishankar, Elon Musk, Elon Musk I am happy for you. Elon Musk एक बात बताओ, गाड़ी वाड़ी का बिजनेस ठप पड़ा हुआ है क्या? <laughs> ठीक है, बट it's good that आपके आंसर अच्छे आ रहे हैं, प्राउड ऑफ you man. तो प्रियंका डी के साथ हैं, सतीश डी के साथ, सुशांत डी के साथ, सब लोग बिल्कुल सही हैं। सर जब भी हम किसकी बात करें मोमेंटम की, तो पी बराबर एम इंटू we. M क्या है सर? ये आपका द्रव्यमान हो गया, वी आपका वेग है, यानी कि ये आपका क्या है मास, वी आपकी वेलोसिटी। तो it is the product of mass and velocity, यानी द्रव्यमान और वेग का ये गुणनफल है। अगला sir, inertia can be measured by its dash, जड़त्व को इस, आ, इसके डैश द्वारा मापा जा सकता है। जल्दी से प्लीज उसे बताएंगे। सर जड़त्व को आप किससे मापेंगे? इनर्शिया को आप किससे माप सकते हैं? जड़त्व को अभी बताया सर आपको लॉ ऑफ इनर्शिया वाला पार्ट है ना। तो देखो जब भी आप इनर्शिया वाले पार्ट की बात करें, इसमें याद रखिएगा कि आप किससे माप सकते हैं सर, इसको आप माप सकते हैं मास से, यानी इसके द्रव्यमान से। ठीक है, भारत में ठप है, उधर कह रहे हैं सर भारत में ठप ठप है इसलिए यहाँ पर है। ओके, तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा सर? द्रव्यमान। तो जड़त्व को इसके द्रव्यमान से आप माप सकते हैं। On what principle jet a jet engine work, किसी की जेट इंजन का सिद्धांत, जेट इंजन जो है वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है? जल्दी। तो ये रहे आपके पास चार ऑप्शंस। तो जेट इंजन किस सिद्धांत पे काम करेगा? तो सर जेट इंजन एक्चुअली आपका जो काम करता है किस पे? आपका कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम पर। तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम यानी कि रैखिक संवेग के संरक्षण पर ही आपका काम करता है। तो ये चीजें एप्लीकेशन वाले यहां तक डिस्कस कर चुके थे, है ना। अब एप्लीकेशन वाले अगले वाले पार्ट से आंसर देना स्टार्ट करेंगे। बढ़िया, तो यहां पे सही आंसर क्या हो गया? सही आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, एक आवेशित पिंड द्वारा किसी अन्य आवेशित या अनावेशित पिंड पर लगाए जाने वाले बल को निम्नलिखित में से कौन सा बल कहा जाता है? The force exerted by a charged body on another charge और uncharged body is called which type of force? जल्दी से प्लीज, क्या होगा इसका आंसर?
अब सर यहां पर कुछ मैं आपको याद दिला देता हूं, मान लो दो आवेश रखे हैं, अब सर कुछ तो याद आएगा सर, कूलम्ब, कुछ याद आया? बिल्कुल, that's right. अब सर यहां पे हम लोग जब भी ऐसे फोर्स की बात करते हैं, देखो एक Q1 charge यहां पर है, एक Q2 charge यहां पर है, ठीक है। अब वहां पर क्या है कि एक आपकी चार्ज बॉडी है, ठीक। अब यहां पे बेसिकली वो मैंने क्या चार्जेस की बात की है, तो यहां पे जो आपका फोर्स लग रहा है, मान लो ये दो ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, यहां पे जो फोर्स लग रहा है वो कौन सा लग रहा होगा सर? वो लग रहा होगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी कि अभिकेंद्रीय बल नहीं बेटा, अभिकेंद्रीय बल मैं आपको समझा दूंगा, लेकिन अभी याद रखिएगा यहां पे सही आंसर क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी स्थिर वैद्युत बल। अब सर सेंट्रीपेटल मैंने आपको उस दिन समझाया था, मैं फिर से समझा देता हूं, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। सर मान लो मैं एग्जाम्पल लेता हूं एक गाड़ी की, मैं उस दिन भी एग्जाम्पल लिया था ये वाला। मान लो यहां पर क्या हुआ कि आप लोग बाइक चला रहे हैं, ठीक है, आ, सुंदर कन्या के साथ, या फिर सुंदर कन्या बाइक चला रही है सुंदर लड़के के साथ, तो बेसिकली अगर उनके साथ बाइक चला रहे हैं, पता नहीं कहां से ना अलग से फील आया था कि ना आज तो भाई साहब स्टाइल में बाइक चलाएंगे, भले ही कभी जिंदगी में स्टाइल में बाइक, बाइक ना चलाई हो। तो यहां पर ये चल रही है बाइक, बाइक की बात कर लूं कार की, मतलब बाइक को जब हम चला रहे हैं तो बाइक को जब चला रहे हैं तो हल्के से ना सेंटर की तरफ झुक जाते हैं, जिससे हम लोग गिर ना जाएं। अब ये जो सेंटर की तरफ गिर जाते हैं, अच्छा हाँ इलॉन मस्क, इसका तो आंसर बेटा सही दे देना। ये जो बल लग रहा है केंद्र की तरफ, ये केंद्र की तरफ बल लगने वाला केंद्र कहलाता है सर अभिकेंद्रीय बल। क्या कहलाता है? अभिकेंद्रीय बल। इंग्लिश में कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स, करेक्ट। अब सर इसको ऐसा लगता है जिसमें बाहर से कोई फोर्स बैलेंस कर रहा है, लेकिन असलियत में नहीं है। वो बेटा कैसा है, वो स्यूडो फोर्स है, असली में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। ये स्यूडो फोर्स एक्चुअली क्या है सर? ये होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जिसको हम हिंदी में कहेंगे अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल। और पेपर में पूछ सकता है सर वॉशिंग मशीन में जो फोर्स लग रहा है स्यूडो फोर्स, तो आप आसानी से एग्जांपल दे सकते हैं अपने सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का भी। क्लियर? चलो तो ये आपके सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल क्लियर हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक बता चुका हूं। Next, how much centripetal force F is required for this question है। In a circular motion of a body of mass is moving with a tangent velocity v in a circle of radius r. अब फटाफट आप मुझे बताएंगे कि सर यहां पर सेंट्रीपिटल फोर्स कितना लग रहा होगा, यानी r त्रिज्या के एक वृत्त में स्पर्श वेग v से गतिमान कर रहे हो, m, m उसका मास हो गया, ठीक है। अब आपको यहां पे मुझे फटाफट बताना है कि सर इसमें अभिकेंद्रीय बल कितना चाहिए, कितना लगेगा, जल्दी प्लीज। सर यहां पे अभिकेंद्रीय बल कितना लगेगा, कितना होगा यहां पे सेंट्रीपिटल फोर्स। और हां ये सेंट्रीपिटल फोर्स जो लोग भूल जाएं सर सेंटर की तरफ लग रहा है कि बाहर की तरफ, याद रखना मम्मी पीट पीट के सेंटर में ले आती है ना बेटा, तो मम्मी पीट पीट के सेंटर में ले आती है, इसका मतलब जो सेंटर की तरफ लग रहा है बेटा काम कर ले, बता रहा हूं इतना कूटूंगी ना सेंटर में आ जाएगा, तो सेंटर में ले आती है पीट पीट के, तो सेंटर में सेंटर में पीट के, सेंटर में पीट के जो फोर्स ले आती है सेंटर की तरफ, वो है सेंट्रीपिटल फोर्स। खैर, तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है सर, यहाँ पे जो आंसर हम देख रहे हैं M V square by R, तो ये आपका सही आंसर होगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? तो इस तरीके से आप लोग इसका याद कर सकते हो, राइट। चलो, तो कमांडो आर्मी बॉय आएगा, ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ। चलो, तो यहाँ पे क्या था, M V square by R. Next, घोड़े द्वारा खींची गई गाड़ी की गति भौतिक में किस सिद्धांत का उदाहरण है? Horse drawn carriage is an example of which principle of physics? कौन सा होगा? इलॉन मस्क, don't know बेटा, गाड़ी वाले आंसर तो बेटा चाहिए। चलो इसका आंसर तो फटाफट जनता, और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं फटाफट जल्दी से सेशन को लाइक कर दो ब्रो। हाँ, तो सर ये जो हॉर्स ड्रॉन कैरिएज की हम बात कर रहे हैं, सर एक बात बताओ, आपने एक न्यूटन की जब बात करी तो न्यूटन का जो तीसरा नियम है, थर्ड लॉ, न्यूटन का तीसरा नियम क्या कहता है? To every action there is always equal and opposite reaction. यानी कि अगर मान लो मैंने दीवार पे ऐसे धक्का लगाया, जब मैं इस बोर्ड पे धक्का लगा रहा हूं तो बोर्ड भी क्या करेगा, बोर्ड भी मेरे ऊपर अपोजिट एंड पे धक्का लगा रहा होगा, राइट। अब बोर्ड ने क्या किया, बोर्ड ने मेरे ऊपर धक्का लगाया, इसका मतलब यहां पर क्या हुआ, बराबर रिएक्शन लगा। अब मान लो कि मैंने क्या किया, बोर्ड से जो वापस रिएक्शन मिल रहा है वो उतना नहीं मिल रहा है, तो क्या होगा, ये पीछे खिसक जाएगा, राइट। तो क्या है सर, यह है न्यूटन का तीसरा नियम। अगर सर मैं ओम्स के नियम की बात कर लूं तो V equals to I R वाला पार्ट है ना। आर्किमिडीज, अभी एक सवाल भी है जहां पे मान लो पानी में कोई ऑब्जेक्ट अगर हमने गिरा दिया है, मान लो पानी भर रहा है, पानी के अंदर मैंने कोई वस्तु डाल दी, तो वस्तु हल्की सी प्रतीत होती है। क्यों सर? जो वहां पे वस्तु आपने डाली उतना कुछ ना कुछ उतने बाहर का पानी बाहर निकल जाता है। अगर उस लिक्विड को आप बाहर मेजर करोगे दोनों का वजन बराबर आएगा। फिर आपका आ गया एवोगैड्रोज लॉ। तो यहाँ पे sir Avogadro, Archimedes and Ohm's law से किसी से मतलब तो है नहीं। क्या हुआ सर, सही आंसर हो गया आपका ए, यानी कि Newton third law. Next sir, अगला है, गति का कौन सा नियम कहता है कि जब एक पदार्थ दूसरे पदार्थ पर जोर लगाता है तो दूसरा पदार्थ तुरंत पहले वाले पर बल लगा लेता है। अभी मैंने आपको बताया, मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे धक्का लगाया तो उतना ही मेरे पास वापस आया। तो to every action there is always equal and opposite reaction. अब फटाफट देखो कौन सा वो नियम है, which law of motion states that one when one substance exerts the force on another substance, the second substance immediately exerts the force back on the first. क्या होगा इसका सही आंसर, क्या होगा? बिल्कुल सही सर, अगेन सही आंसर क्या हो गया सर, न्यूटन का तीसरा नियम। नेक्स्ट, सीसा भौतिकी के किस सिद्धांत का उदाहरण है? Seesaw is an example of which principle of physics. अब जितनों को सीसॉ नहीं पता है सर, बचपन में हम लोग एक झूला झूलते तो सबने वो झूला झूल रखा है। कौन सा वाला सर? कुछ ऐसा था ना, ऐसे करके एक झूला बना करता था, और यहाँ पे ऐसे करके कोई सीटिंग प्लेन, तो यहाँ पे बैठते थे और दोनों लोग ऐसे ऐसे करके झूलते रहते थे, राइट। तो ये वाली चीज अब फटाफट मुझे बताएँगे सर, जो सीसो है ये कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है? एप्लीकेशन पे तो बेटा क्लास ऑलरेडी मॉर्निंग में हो चुकी है ना। चलो जल्दी से मुझे आंसर देंगे, इसमें टाइम नहीं लगाएँगे, फटाफट जल्दी से। सर क्या होगा इसका आंसर? सो ऑब्वियस सी बात है कि हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, फोर्स की। जब मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ तो यहाँ पर सामने वाला कोई बैठा हुआ है। अब ये यहाँ पे सुंदर करने वाला एग्जाम्पल नहीं लेंगे यहाँ पे, तो क्योंकि बचपन में तो अपने भाई के साथ ही खेलता था मैं, बाकी लोग भी। तो बेसिकली लॉजिक कौन सा है? बिल्कुल सही सर, वो क्या है? फोर्स। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? बल। ये आपका जीडी का एक मार्च का सवाल था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा गति का सही समीकरण है? अब यहाँ पर पेपर में ना घुमा दिया, अब कैसे घुमा दिया जरा देखते हैं। और जितने भी लोग जुड़ चुके हैं फटाफट प्लीज सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि सेशन को जल्दी से लाइक कर दो इस बार, फटाफट जल्दी से थाउजेंड तो हो ही जाए। हाँ ओके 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 बेटा जल्दी से प्लीज फटाफट रिवीजन कर लो अपना। तो मैंने क्या बोला इसमें सर, मैं इक्वेशंस की बात करता हूँ तो इक्वेशन में देखूँ तो सर कहीं से भी मुझे एक भी इक्वेशन सही नहीं लग रही, ऐसा ही है ना? ए है, आ, क्योंकि यहाँ पे मैं टाइम लूँगा, मुझे सबसे आंसर चाहिए। आ, पूनम ए के साथ जा रही हैं, सुमित सी के साथ जा रहे हैं, पवित्र सी के साथ हैं, ऑल सुमित तो बलिया के साथ, बहुत देर से बलिया के साथ ही जा रहे हैं। Then Prem is with A B, A B C और डी, चारों में ही है। अब भाई क्या बोलूं, चलो एक सर इक्वेशन है S बराबर U T plus half A T square, क्या याद है ये वाली इक्वेशन? कितनों को याद है ये वाली इक्वेशन? अब इस वाली इक्वेशन से रिलेट करके देखना, अगर मैं इस वाली इक्वेशन से रिलेट करके देखूँ तो सर अब क्या हमें कुछ आंसर मिल रहा है? मुझे पता है यहाँ पे ना हम लोग जो कोशिश कर रहे हैं सर वो समीकरण हम अलग अलग देख रहे हैं। क्या sir? V is equal to U plus A T, एक भी मैच नहीं कर रही है सर, क्या करूँ मैं? ए बी सी डी अभी भी चल रहा है। <laughs> ठीक है सर, इस वाले पार्ट पे आ जाते हैं सर। अब मैं अगर इनमें से किसी भी इक्वेशन को कंपेयर करने की कोशिश करूँ, मुझे कुछ सही सही नहीं दिख रहा। अब यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, थोड़ी सी यहाँ पे चेंजेस लाने पड़ेंगे। जरा देखो सर, ये जो लिखा हुआ है मैं इस पूरी इक्वेशन में टू से डिवाइड कर देता हूँ पूरी इक्वेशन में, तो देखो क्या बना, S two S by two is equal to two U T by two plus A T square by two. ये ना एक्चुअली स्क्वायर है, ठीक है। अब यहाँ पे सर जो आप लोग कह रहे थे फोर्थ वाली इक्वेशन, तो पता है आप लोग क्या कह रहे थे, आप लोग कह रहे थे कि V square plus U square बराबर टू एस है, लेकिन बेटा ये गलत है इक्वेशन, क्योंकि असली इक्वेशन बेटा क्या होती है, असली इक्वेशन आपके V square is equal to U square plus two A S. तो ये आपके सही इक्वेशन, इधर ले जाओगे तो बेटा माइनस में हो जाएगा, करेक्ट। इसी प्रकार से बाकी इक्वेशन में देखो, अब यहाँ पे मैं अगर देखूँ तो टू से टू गया, टू से टू गया, तो ये क्या बचा, एस बराबर U T plus half A T square. अब मैं वेरीफाई करता हूं सर, इसको और इसको देख लो, क्या ये मैच कर गया? ये मैच कर गया, इसलिए बेटा यहां पे सही आंसर क्या हो गया? बी। तो पेपर में इस तरीके से गलती करवा लेता है। क्लियर हुआ? ओते बेटा ठीक है रूही, then Elon Musk, Julie, सबको क्लियर है ना? ओके, फटाफट जल्दी से थम्स अप, लस्सी, कुछ भी चलेगा, फटाफट जल्दी से एनर्जी बूस्टर फटाफट दे दो। नेक्स्ट, जब, जब बल दो सतहों के बीच सापेक्ष गति का प्रतिरोध करता है तो इसे डैश कहा जाता है। The force resist, resist relative motion between two surfaces, it is called what? अब जरा इसे समझने की कोशिश करेंगे, क्या होगा इसका सही आंसर? बी। यहां पे सर क्या होगा? रेजिस्टेंस, इंडक्शन, कन्वेक्शन, फ्रिक्शन, प्रतिरोध, प्रेरण, संवेग, संवहन सॉरी, या फिर घर्षण। क्या लगता है आपको सही आंसर क्या होगा? अब मैं ऑब्जे-, यहां पे सर जरा उदाहरण ले लेता हूं, मैं ये ले लेता हूं, ये सही रहेगा समझना। सर एक तो सरफेस ही है, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इस पे एक ऑब्जेक्ट रखा। अब मैंने क्या किया सर, समझना ध्यान से, ये देखो मैं आपके पास ले आता हूं, कैमरे के पास। मैंने क्या किया, यहां पे मैंने धक्का लगाने की कोशिश की, तो बेसिकली क्या हो रहा है, ये एक सरफेस है बेटा, ये एक सतह है, है ना। मैंने जब इसे रिमोट को आगे की तरफ ऐसे खिसकाने की कोशिश की तो यहां पर क्या हो रहा है, सरफेस के बीच में कोई तो फोर्स है जो इसके मोशन को रोकने की कोशिश कर रहा है। वो क्या मोशन है, इसको आगे खिसकाने की कोशिश कर रहा हूं तो ये पीछे की तरफ उल्टा, उल्टी दिशा में कोई तो फोर्स लगा रहा है। इस फोर्स को बेटा कहेंगे घर्षण, यानी इसको क्या कहते हैं बेटा, इसी को कहते हैं फ्रिक्शन। अब यहीं से एक और सवाल पेपर में क्या पूछ लेगा सर, जैसे टायर्स की बात करो तो टायर्स में यहां पर ना ऐसा कुछ कटिंग कटिंग सी बनी रहती है, देखा सबने सर? जो ये कटिंग रहती है इसको बोलते हैं थ्रेडिंग। इसी प्रकार से अगर मैं अपने शूज के शोल की या चप्पल के शोल की बात करूं तो चप्पल का या शू के शोल के नीचे भी कुछ ऐसे थ्रेडिंग हो रखी है। ये सब थ्रेडिंग क्या करती है, ये बेटा घर्षण बनाने, बढ़ाने का काम करती है। पेपर में पूछ लेता है घर्षण बढ़ाने से क्या होगा, हम लोग फिसलेंगे नहीं। कई बार होता है ना चप्पल बहुत पुरानी हो जाए, जूता बहुत पुराना हो जाए तो ये घिस जाते हैं, और घिसने की वजह से क्या होता है, हम फिसलने लगते हैं। क्यों फिसलते हैं? क्योंकि उसमें बेटा घर्षण कम हो जाता है। जब आप चल रहे हैं तो सतह में क्या कर रहा है, अब घर्षण कम हो गया तो हम आसानी से फिसल जा रहे हैं। तो ये जो रिलेटिव मोशन है ये आपका क्या है बेटा, ये घर्षण ही तो है। क्लियर हुई ये सारी चीजें, क्लियर है? चलो सर, तो यहां पे सही आंसर क्या हो गया, घर्षण हो गया। नेक्स्ट, कोई वस्तु अपनी विराम अवस्था या गतिमान अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है, यह स्वाभाविक प्रवृत्ति क्या कहलाती है? A object in its state of rest or motion, this natural tendency of those who oppose the change that is taking place is called what? तो जल्दी से प्लीज का आंसर देंगे, इसका क्या आंसर होगा? सर अभी अभी हमने ना न्यूटन का पहला नियम समझा था, जहां पे मैं आपको ये बता रहा था कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वो चल रहा है तो चलता रहेगा, रुका हुआ है तो रुका हुआ रहेगा, बोला था। अब सर यहां पे जरा सोचो कि वैसे कुछ है, object in its state of rest और मोशन, ये नेचुरल टेंडेंसी है to oppose the change that is taking place, it is known as what. तो सर वहां पे अभी मैंने बस वाला उदाहरण लिया था, क्या सर? बिल्कुल सर, बस में अगर हम बैठे हुए हैं एकदम से बस चलने लग जाए, गिर जाते हैं ना, उसके पीछे का कारण सर जड़त्व यानी इनर्शिया। तो सही आंसर क्या होगा? जड़त्व या फिर इनर्शिया। I guess ये वाला पॉइंट क्लियर हुआ। तो जितने भी लोग ए के साथ हैं बिल्कुल सही है। नेक्स्ट, अगला सवाल सर, अगले सवाल पे बढ़ने से पहले जरा मैं आपको बता दूं, कोर्स लॉन्च हो चुका है C I S F A S I का। ये आपका जो कोर्स है ये क्रैश कोर्स है, ठीक। इसमें आपको क्या-क्या मिल रहा है? इसमें आपको मिलेगी live classes, practice quiz, current affair magazine, hand written note, class PDF, ये सारी की सारी चीजें आपको मिलेंगी। और इस कोर्स के लिए आपको 999 पे नहीं करने हैं। ये कोर्स आपको मिलेगा 299 में और इसके लिए कोई भी कैसा भी कूपन कोड नहीं लगाना है। दो सौ निन्यानवे रुपए का आपका सी I S F का ए एस आई का कोर्स है, क्रैश कोर्स है, जिसमें मिलेगी आपको live class, practice quiz, practice quiz, current affair magazine, hand written notes और क्लास पीडीएफ। चलिए बेटा, अगर आप फ्रैक्शन कह रहे हैं बेटा, फ्रैक्शन तो गलत हो जाएगा ना। फ्रैक्शन और फ्रैक्शन में डिफरेंस है बेटा। फ्रैक्शन वो मैथमेटिक्स वाली टर्म्स आ गई जहां पर आप कहीं ना कहीं, राइट, चलो वो मैथमेटिक्स। आ, निवेदिता क्लास अपनी बेटा 5 बजे तक है। चलो आगे बढ़ते हैं। एक साधारण पेंडुलम में टी समय और लेंथ यानी लंबाई के बीच का संबंध आपको बताना है, जिसमें जी गुरुत्वाकर-, आ, गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण है। रिलेशन बताना है आपको टाइम में और ये लेंथ और ग्रेविटी में। जल्दी से मुझे बताना है इसमें से कौन सा सही आंसर होगा। ए बी सी डी, ये 6 मार्च का सवाल है, जल्दी आंसर प्लीज। शरद अभी बता रहे हैं पाकिस्तान से बेटा, अफगानिस्तान से, या जमीन के अंदर से, पाताल लोक से। बहुत बढ़िया। तो जितने भी लोग यहां पर ए के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। यानी क्या हो गया, T is equal to two pi under root L upon G, यानी ऑप्शन नंबर ए यहां पे आपका सही है। बढ़िया। नेक्स्ट, किसी व्यक्ति का वजन जमीन पर 60 किलो है, एक समान त्वरण के साथ लंबवत ऊपर की ओर गतिमान एक लिफ्ट में जब उसका वजन मापा जाता है तो उस व्यक्ति के वजन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सोचो। यह है लिफ्ट। अब लिफ्ट को क्या किया, लिफ्ट कहां जा रही है, लिफ्ट जा रही है ऊपर की तरफ, राइट। अब एक समान त्वरण के साथ लंबवत ऊपर की ओर गतिमान लिफ्ट में जब उसका वजन मापा जाएगा तो उस व्यक्ति के वजन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? यानी इसमें अगर देखा जाए तो इसमें क्या है, एक्सेलरेशन है, राइट। अब एक्सेलरेशन है, लिफ्ट कहां जा रही है, ऊपर। अब बताओ वजन पे क्या प्रभाव पड़ेगा? वजन दे रखा है उसका 60 किलो। पहला है वजन बदलेगा नहीं, दूसरा वजन शून्य हो जाएगा, तीसरा वजन कम हो जाएगा, चौथा है वजन ज्यादा हो जाएगा। सोच समझ के आंसर देंगे। क्षितिज डी के साथ, रामनिवास सी के साथ, शिवानी बी के साथ जा रही है, आशुतोष ए के साथ है। ओके, अब जनता जनार्दन मेरे पास यहाँ पे एक ट्रिक है और वो ट्रिक बहुत काम आने वाली है, ध्यान से सुन लेना। लिफ्ट वाला सवाल पेपर में कई बार पूछ लेता है, सुनना ध्यान से। मां साहब ये ये ध्यान से सुन लेना, ये लिफ्ट है मान लो, रिमोट अब गिर ना जाए। अब मैंने क्या किया, लिफ्ट अगर आपकी देखो रुकी हुई है तो आपका ये व्यक्ति, मान लो ये रिमोट है, ये व्यक्ति है, अगर रुकी हुई है तो वजन जितना था उतने का उतना ही रहेगा। या फिर, या फिर दूसरी कंडीशन देखना, एक्सेलरेशन अगर हो रहा है, त्वरण हो रहा है, अगर ये लिफ्ट ऊपर जा रही है तो यहां पे जो इसका वजन है वो बढ़ेगा। अगर लिफ्ट नीचे आ रही है तो वजन घटेगा। अगर लिफ्ट की तार टूटी, लिफ्ट एकदम से नीचे आ गई तो क्या होगा, इसका वजन शून्य होगा। ये चीज प्लीज आपको भूलनी नहीं है, मैं फिर से लिख देता हूं बोर्ड पे भी। लिफ्ट ऊपर गई वजन बढ़ा, लिफ्ट नीचे आई वजन घटा, और लिफ्ट एकदम से नीचे आ गई, लिफ्ट कट गई, तार कट गई, इस वाले केस में आपका जो वजन है वो बेटा शून्य हो जाता है। और सिंपल सी बात, अगर लिफ्ट रुकी हुई है तो वजन वैसा का वैसा रहता है, हमने पढ़ रखा था ना। तो यहां पे जरा सोचो क्या हो रहा है सर, क्वेश्चन में हमसे क्या रखा है कि लिफ्ट ऊपर जा रही है, जब ऊपर जा रही है तो वजन भी बढ़ेगा, राइट, बिल्कुल सही। तो ये वाली कंडीशन कोई भी भूलना मत, पेपर में आपसे लिफ्ट वाला क्वेश्चन पूछ सकता है। तो लिफ्ट क्योंकि ऊपर जा रही है तो 60 किलो से वजन ज्यादा होगा, तो मैं जरा उसमें मार्क कर देता हूं। चलो ठीक है, क्लियर तो हो ही गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा नियम यह कहता है कि दो वस्तुओं के बीच लगने वाला बल उनके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है? गुड। अब सर ये वाला पार्ट जो मुझे बता दे उसके लिए शाबाशी। बस मुझे ये पूछना है कि सर ये और ये, ये एक जैसे होते हैं क्या? क्या ये एक ही बात होती है, हाँ या ना? बस उसके बाद फिर मैं इसका आंसर लूंगा, जल्दी प्लीज। बिल्कुल सही था, इसका क्वेश्चन का आंसर दो। ठीक है, तो बी और सी में टफ कंपटीशन चल रहा है ना, बी और डी, मैक्सिमम लोग बी के साथ जा रहे हैं, वेरी गुड। तो जितने भी लोग बी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है भाई। और याद रखना ये जो G small G capital G उन में डिफरेंस होता है बेटा, ठीक। 6.67 into ten to the minus eleven, वो वाला आपका कैपिटल जी है वो बेटा एक्चुअली ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, ये आपका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की जहां बात करते हैं। दोनों अलग अलग होते हैं, प्लीज मैं लिख दूं, ये दोनों अलग अलग हैं, ये दोनों अलग होते हैं, पेपर के लिए आपको याद रखना है। ये बेटा क्या है, ये आपका ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, ये आपका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है। खैर, तो ये कह रहा है कि which of the following law state that force between two objects, मान लो दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक का द्रव्यमान m1 है, एक का द्रव्यमान m2 है, और ये r दूरी से रखे हुए हैं, तो r दूरी मतलब यहां पे लगे r square, G m1 m2, ये हो गया बेटा यहां पे लगने वाला फोर्स। ये होता है बेटा फॉर्मूला, जहां पर g आपका ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है जो मैं आपको बता चुका हूं। अब सर यहां पे क्या बोला कि directly proportional to the product of their masses, क्या फोर्स? तो फोर्स देखो, फोर्स आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस, यानी कि अगर हम लोग द्रव्यमान की बात करें तो द्रव्यमान के गुणनफल के डायरेक्टली वो प्रोपोर्शनल है, यानी कि वो क्या है कि यहाँ पे वस्तुओं के बीच लगने वाला बल उनके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती है। बिल्कुल सही बात है। क्या कौन रहा है सर? ये बात कही गई है ग्रेविटेशनल नियम के हिसाब से, ग्रेविटेशनल लॉ के हिसाब से। अब ग्रेविटेशनल लॉ से एक सवाल और पूछ लेता है, दुनिया में जितनी भी चीजें हैं बेटा, दुनिया में जितनी भी चीजें हैं, आ, बीरबल कुछ कहना चाह रहे हैं क्या? बीरबल ध्यान सुनना, दुनिया में जितनी भी चीजें हो, चाहे वो बोतल है, चाहे वो ये रिमोट है, कोई भी दो चीजें जिसके पास द्रव्यमान है, अगर दो द्रव्यमान वाली चीजें आपके पास हैं तो सिंपल सी बात उनके ऊपर बल लगेगा और इस वाले बल को आप क्या कहेंगे? गुरुत्वाकर्षण बल, राइट। तो यह है ग्रेविटेशन लॉ। नेक्स्ट, गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये रहे आपके पास चार ऑप्शन, जल्दी से मुझे आंसर देंगे। गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में इसमें से कौन सा नियम, लॉ सही नहीं है, सॉरी कौन सा ऑप्शन सही नहीं है? Which of the following statements is not correct about the force of gravity? जल्दी, चार ऑप्शन हैं आपके पास। अभी अभी आपने वो फॉर्मूला देखा है, अगर आपको डाउट है तो मैं लिख देता हूं फिर दोबारा। एफ बराबर G M one M two upon R square. सोच समझ के आंसर देंगे इसका। ये सर तेरह फरवरी का क्वेश्चन है। जल्दी, मैं एक सेकंड बस वाटर बॉटल को फिल करने के लिए कह रहा हूं, तब तक वो सोच समझ के आंसर देना। ये सारी की सारी चीजें आपके पास लिखी हुई हैं। तो यहाँ पे जितने भी लोग क्या बी के साथ जा रहे हैं, ओके, अलग अलग ऑप्शंस के साथ जा रहे हैं, मैं जरा बता दूं कि सर यहाँ पे देखो क्या लिखा है, it is inversely proportional to the product of the masses of their object. अब इनवर्सली प्रोपोर्शनल कैसे होगा? किसकी बात कर रहा है? फोर्स ऑफ ग्रेविटी की बात कर रहा है। अभी अभी हम सब जानते हैं कि ये वाला जो पार्ट है ऑप्शन नंबर सी, सर अभी हमने देखा क्या है, तो वेरी गुड, बिल्कुल। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर सर यहाँ पे हो जाएगा सी, बिल्कुल। तो जितने भी लोग यहाँ पे सी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। लैक्टोमीटर, हाइड्रोमीटर जहाजों और पनडुब्बियों के को डैश के आधार पर डिजाइन किया गया है। Lactometer, hydrometer, ships and submarines are designed according to the basis of dash. कौन सा वो प्रिंसिपल है sir? Archimedes principle, theory of gravitation, principle of buoyancy, theory of relative density. ये सर आपका एक दिसंबर का पेपर है। जल्दी से इसका सोच समझ के आंसर देंगे। क्या होगा सर इसका सही आंसर?
अभी सर इस वाले पॉइंट पर अभी हमने डिस्कस डिस्कशन भी किया था कि कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वो पानी में इमर्स्ड है तो क्या करेगा, वो ना हल्का सा महसूस होगा। क्यों? क्योंकि जितना पार्ट वो पानी में रखा है उतना पार्ट वहां से डिस्प्लेस हो गया, उतना आपका जो पानी था वहां से निकल गया। तो कौन सा है? बिल्कुल सर वो क्या हो गया, ए, आर्किमिडीज, बिल्कुल आर्किमिडीज वाला यहाँ पे नियम। Next sir, force of friction exerted by a fluid is given by which of the following, यानी किसी तरल पदार्थ द्वारा लगाए जाने वाले घर्षण बल को निम्न में से क्या दिया गया, क्या होगा वो? अपरूपण, तरल कर्षण, पृष्ठ तनाव या फिर उत्प्लावन। क्या है सही आंसर सर इसका? क्वेश्चन है किसी तरल पदार्थ द्वारा लगाए जाने वाले घर्षण बल को निम्न में से आ, कौन सा होगा सही आंसर? इकतीस, जल्दी प्लीज। अब यहां पे या तो ऑप्शन में दे दे तरल कर्षण या फिर ऑप्शन में आपके लिए कर्षण भी दे सकता है। तो ये कोई भी ऑप्शन में से आपको मिले आप उसे सही कर देंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट, बिल्कुल गोलू, अगला सवाल है दबाव डैश से विभाजित बल के बराबर है, यानी pressure is equal to force divided by what. तो प्रेशर का फॉर्मूला हम जानते हैं, प्रेशर बराबर सर फोर्स अपॉन एरिया। सब देखो अब यहां पे क्या क्या रखा है, डायरेक्टली फॉर्मूले को ही उन्होंने अपनी तरफ से एक्सप्लेन किया, राइट। अब फॉर्मूले वाले पार्ट को उन्होंने क्या कर रखा है, बस उसे क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दिया है। अब जरा देखो सर ऊपर क्या है, बल है ना। अब यहां पे सर क्या हो गया, यहां पे हम लोग बात कर लेते हैं क्षेत्रफल की। तो क्षेत्रफल या फिर आपका ये क्षेत्रफल कह लो या फिर एरिया कह लो, क्या है ऑप्शन? बिल्कुल है ऑप्शन नंबर बी यहां पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी ठोस की विशेषता नहीं है? Which of the following is not a characteristic of solid. जल्दी से चार ऑप्शंस, इसमें से कौन सी ठोस की विशेषता नहीं है? ठोस के आकार को बदलना मुश्किल है इसलिए वे कठोर होते हैं। बल के अधीन होने पर ठोस टूट सकता है। ठोस को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है। ठोस का एक निश्चित आयतन होता है। इंग्लिश वाले आ, सर यहां पे it is difficult to change the shape of solids, hence they are rigid. A solid may break when subjected to force. Solid can be easily compressed या solid has a definite volume. Sir ये 30 नवंबर का क्वेश्चन, अब जल्दी से इसका सोच समझ के आंसर देंगे फटाफट। क्या होगा इसका सही आंसर? आर्मी लवर सी के साथ जा रहे हैं, रेनू सी के साथ जा रहे हैं, क्षितिज सी के साथ जा रहे हैं। ओके वेरी गुड, सिंपल सा बात, सिंपल सी बात। सर अब यहां पे जो हमें बात कर रहे हैं, अगर मैं ठोस चीजों की बात करता हूं सॉलिड, फिर बनाता हूं लिक्विड, इसके बाद आते हैं गैस पर। सर अगर ठोस की बात करें तो इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स है ना बिल्कुल पास पास में मौजूद हैं, बिल्कुल पास पास में मौजूद है। तो सर इसलिए क्या हो सकता है, इसे ना कंप्रेस नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल ये रिमोट है, ये क्या सर सॉलिड है, है ना, प्रेस करने की कोशिश करना नहीं हो रहा है प्रेस। अब यहीं पे अभी अब पानी वाला पार्ट बॉटल मैंने दे दिया फिल करने के लिए, बॉटल में जो लिक्विड प्रेजेंट है सर उसकी बात करें तो वो कंप्रेसिंग उसकी पॉसिबल है इजीली, लेकिन गैस की बात करें तो और आसान है, है ना, क्योंकि मॉलिक्यूल ज्यादा दूर दूर है। और इसने क्या कह रखा है कि solid can be easily compressed, यानी कि ठोस का आसानी से ठोस को आसानी से संपीड़ित किया जाता है। ऑब्वियसली क्या हो जाएगा सर, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि सर पेपर में पहले भी बता चुका हूं आपको कि जब भी पेपर में आए तो ये जरूर देखो, ये कहीं यहाँ पे नहीं तो नहीं लिखा है, which is not a characteristic. और कुछ लोगों ने ए बी आंसर क्यों दिया, क्योंकि उन्हें लगा सर not तो है ही नहीं, इसमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक है, बाकी तीन तो कैरेक्टरिस्टिक्स है ही। तो कैरेक्टरिस्टिक्स भी आपको देखना है, क्वेश्चन में क्या पूछा है, है या नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा सर, यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राइट। क्या ये चीज समझ में आई? सिंपल सी बात, क्या बोला मैंने सर, कण ज्यादा पास पास में है, जब कण ज्यादा पास पास में है तो ठोस अवस्था में है, अब उसे संपीड़ित तो कर नहीं सकते। और क्वेश्चन में भी यही पूछा, इसमें से कौन सा वो कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, तो सर वो आपका ठोस को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स की नहीं है। नेक्स्ट, किसी द्रव का उसके क्वथनांक के कम किसी तापमान पर गैस में परिवर्तन इस नाम से जाना जाता है। The change of liquid into a gas at any temperature below its boiling point is known as what? सोचना, सोच समझ के इसका आंसर देना। शालिनी, मनोज, रमन, प्रिंस, मधु, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी please, waiting for the answer. अब सर देखो, ये जब हम बात करते हैं किसकी, इवेपोरेशन की, सर इवेपोरेशन के लिए क्या हमारे पास कोई टेम्परेचर होता है? कोई फिक्स टेम्परेचर थोड़ी है। अब मान लो मैंने क्या किया, कपड़े धोए, संडे वाला दिन कपड़े धोए, कपड़े धोने के बाद सुखाने डाल दिए। अब जब कपड़े सुखाने डाल दिए तो, तो ऐसा थोड़ी है कि सब फिक्स टेम्परेचर, अच्छा अच्छा मास्टर साहब अब हैगा 100 डिग्री, अब तो कपड़ा सूख जाएंगे, ऐसा थोड़ी है। वो धीरे धीरे वो प्रोसेस चलती रहती है। बॉइलिंग पॉइंट से कम पे ही किसी भी टेम्परेचर पर क्या होगा, धीरे धीरे इवेपोरेशन वाली प्रोसेस चलती रहती है। तो उसे क्या बोलते हैं सर, उसे बोलते हैं बाष्पीकरण, यानी कि इवेपोरेशन। सही है। तो इवेपोरेशन वाली प्रोसेस में क्या हो रहा है, किसी ऐसा टेम्परेचर की फिक्स टेम्परेचर की जरूरत नहीं है, इसलिए यहाँ पे सही आंसर क्या होगा। अरे कंडेंसेशन बेटा कैसे हो जाएगा? कंडेंसेशन की अगर आप बात करें संघनन वाले पार्ट में, क्या है, मान लो कि यहाँ पे आ, एक पानी, आ, मैं पेप्सी की बोतल की बात कर लेता हूं। पेप्सी की बोतल के बाहर देखा है कि सर वहां पे ना कुछ पानी की बूंदें सी आ जाती हैं, है ना। तो वहां पे अब ये सारी की सारी प्रोसेस एक बार देख ही लेते हैं। सर जब हम लोग लिक्विड से गैस में कन्वर्जन की बात कर रहे हैं, लिक्विड से गैस में, तो हमने क्या किया, वेपराइजिंग का एग्जांपल ले लिया, ठीक।
अब यहीं पर सब मान लो गैस से लिक्विड कन्वर्ट कन्वर्जन हो जा रहा है, तो हम यहाँ पे सर कंडेंसेशन वाला एग्जांपल ले ले रहे हैं। फिर सर अगर मान लो कि मैं बात करूँगा सॉलिड से डायरेक्टली गैसेस में कन्वर्ट हो जाए, तो सर वहाँ पे किसका एग्जांपल ले लेंगे? डायरेक्टली सॉलिड से गैसेस में कन्वर्जन हो जा रहा है, यानी कि ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन हो जा रहा है, तो उदाहरण के तौर पर वहाँ पे कपूर का एग्जांपल ले सकते हैं, नेफ्थलीन की बॉल का एग्जांपल ले सकते हैं। तो संघनन और वाष्पीकरण में बेटा डिफरेंस तो है, है ना, तो यहाँ पे प्लीज उसमें गलती मत करिए। यहाँ पे सही आंसर क्या है? सही आंसर है आपका वेपराइजेशन यानी वाष्पीकरण, क्योंकि जो आपका तरल भाग है वो किसमें हो गया? गैस में। उसके लिए कोई निश्चित तापमान नहीं था, बस इतना है कि क्वथनांक से कम है यानी बॉइलिंग पॉइंट से कम है, सिंपल। चलो सर इवेपोरेशन हो गया। Next, the hydraulic jack used for lifting loads in industrial installation is based on which law of physics? औद्योगिक संस्थानों में भार उठाने के लिए हाइड्रोलिक जैक का उपयोग किया जाता है, वह भौतिकी के किस नियम पर आधारित है? क्या वो आर्किमिडीज का सिद्धांत है या फिर गेम थ्योरी है, गे, गेम का सिद्धांत है, पास्कल का नियम है, न्यूटन का नियम है, किसका नियम है सर वो? अब सर यहाँ पे हम लोग अगर अपनी गाड़ी की बात करें तो गाड़ी के लिए आपने देखा है ना वो जैक रहता है, गाड़ी के लिए सर अपने स्टेपनी लगानी है, जैक का इस्तेमाल कर लिया, तो वहाँ पर जहाँ पे हम हाइड्रोलिक जैक्स का एग्जाम्पल ले रहे हैं वो सर कौन सा नियम है? तो निवेदिता, निवेदिता जा रही है सी के साथ, यादव जा रहे हैं सी के साथ, प्रेम जा रहे हैं डी के साथ, यानी न्यूटन का नियम। ओके, तो मैक्सिमम लोग सी के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल सही। सर जितने भी लोग यहाँ पे सी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। सर वो कौन सा है? वो है सर पास्कल का नियम, है ना। तो पास्कल का नियम यहाँ पे सही होगा। तो हाइड्रोलिक जैक्स के लिए जो लग रहा है वो सर क्या है? Pascal's law. Next, dash ऊष्मा का सबसे बड़ा चालक है, ग्रेटेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट, क्या होगा sir? Best conductor of heat क्या होगा सर सही आंसर? सबसे अच्छा। अरे आ, अच्छा, आप लोगों के पास कमेंट थोड़ा, वीडियो थोड़ा लेट पहुँच रही है। सर देखो, जब भी हम यहाँ पे बात करेंगे किसकी, सर ऊष्मा का सबसे बड़ा चालक, तो केवल ऊष्मा का ही नहीं, मैं यहाँ पे सवाल भी एक और ले आता हूँ क्योंकि पेपर में पूछ लेता है। ऊष्मा के साथ साथ सर विद्युत ऊर्जा का सबसे अच्छा चालक किसका? विद्युत ऊर्जा का भी सबसे अच्छा चालक पूछ लेता है। तो यहाँ पे पहले तो यहाँ पे आंसर देख लेते हैं। सर ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक चांदी, बिल्कुल सही। तो जितने भी लोग यहाँ पे चांदी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है। तो सिल्वर यहाँ पे सही आंसर होगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। बट सर अब यहाँ से आपसे पूछ रहा है कि सर यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का सबसे अच्छा कौन सा होगा, तो मुझे आंसर देंगे क्या? इलेक्ट्रिसिटी का बेस्ट कंडक्टर कौन सा है? बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बिल्कुल। तो प्लीज याद रखो, चाहे वो आपका ऊष्मा के लिए पूछे चाहे वो आपका बिजली के लिए पूछे, दोनों के लिए क्या है सही आंसर होगा चांदी, करेक्ट। अब सर बिजली के लिए जब चांदी का पूछा तो यहाँ से एक सवाल और है, ये मैं पहले एक बार पूछ चुका हूँ, फिर से देखते हैं कौन इसका सही आंसर देगा। जल बताएँगे मुझे, जल जो है ये विद्युत ऊर्जा का यानी इलेक्ट्रिसिटी का इलेक्ट्रिसिटी यानी कि सर विद्युत ऊर्जा का आप मुझे प्लीज बताएंगे कि सर ये कैसा है, ये चालक है या फिर ये कुचालक है? अब ये सवाल सोच समझ के आंसर देना। वेरी गुड। तो जितने भी लोग यहां पर कुचालक के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही है, क्योंकि हमें सर ऐसा लगता है कि पानी है ना सर ये चालक होता होगा। नहीं सर, याद रखिएगा अगर मैं आपसे शुद्ध जल की बात करूं, शुद्ध जल या फिर प्योर वाटर, तो शुद्ध जल या फिर प्योर वाटर क्या है, ये इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है। ठीक है, नहीं भाई गुड कंडक्टर नहीं, ये क्या है, कुचालक है, यानी कि ये आपका बैड कंडक्टर है। तो कोई भी इसमें गलती नहीं करेगा, ये बड़ा सोच समझ के जानबूझ के मैंने यहां पे रखा हुआ है सवाल कि कोई गलती ना करे। अशुद्ध जल है तो ही वो चालक होगा, कुचालक होगा बेटा, चालक नहीं होगा। दोनों कैसे हो जाएंगे बेटा, या तो कोई चीज चालक है या नहीं है। तो चालक तब हो जाएगा जब इसमें आपने कुछ इंप्योरिटी मिला दी है, अशुद्धियां मिला दी हैं। क्लियर? चलो, तो कैसा होता है बैड कंडक्टर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, इसलिए मैंने यहीं पे ले लिया। नेक्स्ट, ध्वनि जो एक यांत्रिक तरंग है निम्नलिखित में से किस माध्यम में यात्रा नहीं कर सकती? Sound which is a mechanical wave can not travel from which of the following, can not travel from which of the following medium. जल्दी आंसर प्लीज। गुलशन कुमार, बिल्कुल बेटा, जो पानी में करंट लगता है ना अतुल द्विवेदी जी, उसमें क्या है कि high amount of salt present है, इसलिए उसमें बेटा करंट लगता है। मैं ना उसी वाले पॉइंट पर अभी डिटेल्ड वे में नहीं जा रहा था क्योंकि मैराथन वाला पार्ट है, बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करने चार पचास तक। मैं फिर से बता देता हूँ, देखो कोई भी ऐसे ना पानी में ऐसे टच करके मत देख लेना कि उमास साहब आपने बताया थी मैं तो चेक कर लूंगा, कोई चेक नहीं करेगा। क्यों मैं बता दूं, क्योंकि जो वाटर है वो आपको कैसे पता लगेगा प्योर है कि नहीं, उसमें अगर इंप्योरिटीज प्रेजेंट है बेटा उसमें करंट लग जाएगा। ये पेपर में पूछा जाता है सवाल, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है। ठीक, चलो इस वाले पॉइंट पर आओ। करेक्ट सर, जब भी हम साउंड की बात करते हैं तो साउंड कभी भी वैक्यूम से यानी निर्वात से ट्रेवल नहीं कर सकती। क्यों सर? क्वेश्चन में ही आंसर छुपा था। ध्यान से अगर देखा जाए, मैकेनिकल वेव या यांत्रिक तरंग, पेपर में यहां से पूछ सकता है, आपको याद रखना पड़ेगा। सर यांत्रिक तरंग कौन सी होती है? सर यांत्रिक तरंगें वो तरंगें होती हैं जिनको माध्यम की आवश्यकता होती है, यानी कि जो इंग्लिश वाले हैं याद रखिएगा कि मैकेनिकल वेव्स वो वेव्स होती हैं, मैकेनिकल वेव्स वो वेव्स होती हैं जिनको मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। अब आप कहेंगे सर कौन सा मीडियम, तो मीडियम हो सकता है कि वहां पर हम लोग सॉलिड लिक्विड गैस इन सब की बात कर रहे हैं, बिना मीडियम के यहां पर जितनी भी कैटेगरी आएंगी वो सब आ जाती है नॉन मैकेनिकल में। तो साउंड कैसी है? मैकेनिकल। और ये आपकी जब हम बात करें स्टील, ये क्या है? सॉलिड, एयर, गैस, लिक्विड। तो इन सब में तो गैस ट्रेवल कर लेगी लेकिन वैक्यूम में ट्रेवल नहीं करेगी, राइट। तो प्लीज याद रखिएगा कि जब भी हम यांत्रिक तरंगों की बात करेंगे, केवल यांत्रिक तरंगें वो वाली तरंगें होंगी जो क्या करेंगे, किसी ना किसी माध्यम की जरूरत है उनके गमन के लिए। जिसको यां-, जिसमें माध्यम की जरूरत नहीं है उन्हें बोलते हैं अयांत्रिक तरंगें। जहां पर मैं एग्जांपल ले सकता हूं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का। विद्युत चुंबकीय तरंगें जो होती हैं वो अयांत्रिक होती हैं, नॉन मैकेनिकल होती हैं। ये पेपर में पूछ लेता है। बिल्कुल Vikas Tiwari ji, that's right. चलो नेक्स्ट, टीवी के रिमोट कंट्रोल में निम्नलिखित में कौन सी तरंगों का प्रयोग किया जाता है? Laser, radio waves, ultrasonic waves और infrared rays. What do you think, what is the correct answer? तो जल्दी से मुझे इसका आंसर देंगे प्लीज। तो यहां पर सब लोग याद रखिएगा, जब भी हम टीवी के रिमोट की बात कर रहे हैं, ये वाला देख रहे हैं, यहां पे एक सेंसर प्रेजेंट होता है, ये वाला सेंसर। सर यहां पे हम कहीं भी क्लिक करें तो उसके अकॉर्डिंगली टीवी काम करना शुरू कर देती है, राइट। तो यहां से कोई तो रेज निकलती होंगी, अब वो रेज कौन सी निकलती हैं सोचो। बाकी बेटा जो आप देख रहे हैं वो क्या है, राइट। तो यहां पे जितने भी लोग डी के साथ जा रहे हैं, अंश, सत्येंद्र, then Ruhi, Kishan, बहुत बढ़िया। The correct answer is going to be your अवरक्त तरंगे, यानी यहां पे आपका अवरक्त तरंगे सही आंसर होगा। अब आते हैं अल्ट्रासोनिक वेव्स पर। सर अल्ट्रासोनिक वेव्स कौन सी होती हैं? अल्ट्रासोनिक, जल्दी प्लीज का आंसर देंगे। अल्ट्रासोनिक वेव्स कौन सी होती हैं? अब सर ये पेपर में ना, ये जब जीडी में पूछा गया था तो आपसे पूछा गया अल्ट्रासोनिक। अगर पेपर में ये पूछ ले पराश्रव्य, तो भी ये मत सोचना सर या तो हमने पढ़ा ही नहीं, यहां पर भी एक ही चीज है, क्लियर। तो ये दोनों की दोनों चीजें एक ही हैं। तो पराश्रव्य तरंगें पूछ रहे हैं, अल्ट्रासोनिक पूछ रहे हैं, तो ऐसे याद रखिएगा सर, अगर वो 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा होगी, यानी कि अगर कोई भी वेव 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा है, से ज्यादा, तो वो सर आती है पराश्रव्य में, यानी कि अल्ट्रासोनिक में। तो जितने भी लोग यहां पर 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा वाले यानी डी के साथ जा रहे हैं, बिल्कुल सही है, यानी कि डी ऑप्शन यहां पे बिल्कुल सही है, करेक्ट। और हम लोग कितना सुन सकते हैं बेटा? हम लोग जो सुन सकते हैं वो है 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज। तो अशोक, दीपक, उदय, हेवन बाइट्स, जितेंद्र, बिल्कुल ठीक। तो सब लोग प्लीज याद रखिएगा, हम लोग जो सुन सकते हैं वो है बेटा 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हजार हर्ट्ज। और ये आती है आपकी किसमें? ऑडिबल रेंज में। और ऑडिबल रेंज ये वो रेंज होती है जो हम लोग सुन सकते हैं। चलो सर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि तरंगों का एक अभिलक्षण नहीं है? Which of the following is not a characteristic of a sound wave? Progressive, mechanical, electromagnetic या लॉन्गिट्यूडनल। अब यहाँ पे सर आप अगर एक ऑप्शन देख रहे हो तो एक ऑप्शन आपको दिखेगा अयांत्रिक वाला। तो अब मुझे फटाफट आपसे आंसर चाहिए, फिर मैं आगे बढ़ूँगा। जल्दी मुझे फिर प्लीज इसका आंसर देना। आप आंसर दो तो मैं वाटर बॉटल देख लूँ, वाटर बॉटल तो मिली नहीं। हाँ वो चमगादड़, बिल्कुल सही कहा आपने, चमगादड़। क्वेश्चन मेरा ये था कि यहाँ पर मैंने आप लोगों से क्या पूछा कि सर यहाँ पे कौन सा इसमें से साउंड वेव्स की कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। अब देखो मैंने आपको पहले बता चुका हूँ कि अगर मैं वेव्स की बात करूँ तो वेव्स आपकी दो प्रकार की हैं। एक कौन सी? एक सर आपकी है मैकेनिकल वेव और दूसरी है आपकी नॉन मैकेनिकल। अब सर नॉन मैकेनिकल का मतलब क्या है? यहाँ पर सर बात हो रही है अयांत्रिक की। प्लीज याद रखना, अयांत्रिक तरंगें ये वो तरंगें होती हैं, अयांत्रिक तरंगें वो तरंगें होती हैं जिसे किसी माध्यम की जरूरत ही नहीं है। तो मैं यहाँ पे साफ साफ लिखता हूँ बड़ा बड़ा कि सर इसमें कोई माध्यम की जरूरत ही नहीं है। जब माध्यम की जरूरत नहीं है तो यहाँ पे आंसर कौन सा होगा सर? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वो वेव्स होती हैं जिसमें किसी भी माध्यम की जरूरत नहीं होती। अब सर साउंड जो है प्रोग्रेसिव, मैकेनिकल, लॉन्गिट्यूडनल सब सही है, लेकिन पेपर में क्या पूछा? Not a characteristics, यानी कि यहाँ पे क्या पूछा, इसमें से कौन सा ध्वनि तरंगों का एक अभिलक्षण नहीं है। तो सर वो क्या होगा? विद्युत चुंबकीय। अभी हमने दो क्वेश्चन पीछे ही देखा कि विद्युत चुंबकीय तरंगें कैसी होती हैं सर, नॉन मैकेनिकल, जबकि साउंड वेव्स को मीडियम की रिक्वायरमेंट है, इसलिए बाकी तीन कैरेक्टरिस्टिक साउंड की थी, ये नहीं थी। क्लियर? चलो सर ये चीज हो गई। नेक्स्ट अगले सवाल पे आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि तरंग की एक विशेषता नहीं है? अच्छा ये ओके, दोबारा से वही चीज। अब इस बार पॉइंट बदल चुका है। अब इस बार देखो, पिछली बार क्या पूछा था? पिछली बार पूछा था कि इसमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक वाला पार्ट, तो हमें पता था सर वो मैकेनिकल वाली कैटेगरी में आती है। अब इसमें सोचो, इसमें क्या आंसर होगा, जल्दी प्लीज आंसर। सर अब साउंड वेव्स की बात हो रही है, साउंड वेव्स में सोचो कि सर क्या हम वहाँ पे ऐसे इसे कुछ कंप्रेस कर सकते हैं, क्या पॉसिबल है?
नहीं, ऑब्वियसली not. तो सर अरे स्पीड कैसे नहीं बेटा, अगर मान लो कोई वेव चल रही है तो उसमें कहीं ना कहीं स्पीड का लॉजिक तो लग ही रहा है ना, है ना। लेकिन बेटा कंप्रेशन का सोचो, क्या कंप्रेशन पॉसिबल होगा उसमें? संपीड़न क्या होगा? ऑब्वियसली नहीं। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कौन सी ध्वनि तरंग की एक विशेषता नहीं है? देखो आवृत्ति है, आयाम है, चाल है, क्या नहीं है सर? वो है संपीड़न। तो क्वेश्चन में क्या पूछा है, विशेषता नहीं है। तो विशेषता नहीं के लिए आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? जस्ट अ सेकंड ना, हाँ, तो आपका सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा सर? सही आंसर हो जाएगा कंप्रेशन। अब सर जितनों कोई डाउट है, सर ये फ्रीक्वेंसी क्या होती है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये एम्पलीट्यूड है, एम्पलीट्यूड। तो क्या किसी को पूछना सर ये फ्रीक्वेंसी एम्पलीट्यूड या स्पीड कैसे मेजर करेंगे? अगर पूछना हो तो प्लीज एक बार बता देना, मैं बता दूँगा, ठीक है नाम। चलो फिर भी मैं बता ही देता हूँ, क्योंकि ना कई बार पेपर में पूछ सकता है तो आप कहीं गलती ना कर दें। सर ध्यान से देखो सर, जब भी कोई वेव बनती है, जब भी कोई वेव बनती है तो वेव में अगर मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी मापूं, ये क्या है सर? वेव एक्चुअली है क्या? वेव में बात करते हैं हम लोग कणों की। अब कण ने क्या किया, कण ने यहाँ से यहाँ तक कुछ दूरी तय करी, यहाँ से ये मैक्सिमम दूरी है, ये देखोगे कम ज्यादा ज्यादा और ये मैक्सिमम, इसके बाद दोबारा से कम होना शुरू हो गया। तो ये सर कहलाता है आयाम, ये सर कहलाता है एम्पलीट्यूड। अब सर यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी होती है, इसे बोलते हैं सर तरंग दैर्ध्य, इसे कहते हैं वेवलेंथ। इसी प्रकार से एक सेकंड में यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरी साइकिल कंप्लीट हो रही है, ये कितनी बार ऐसे साइकिल कंप्लीट कर ले रहा है, इसे बोलते हैं सर फ्रीक्वेंसी। क्लियर, आवृत्ति। तो ये पेपर में ये चीजें छोटी छोटी चीजें पूछ लेता है, हमें पता रहना चाहिए। अब देखो पेपर में कैसे पूछेगा, हो सकता है आपसे पूछ ले, ये दो वेव्स हैं, एक ये है और एक वेव ये है, बराबर सी बना दी, छोटी बनाते हैं। हाँ, तो आपसे पूछ सकता है सर एक तो वेव ये बनाई और एक वेव मैंने ये बनाई। अब मुझे ये बताना, ये ए वेव है, ये बी वेव है, यानी एक तो ए तरंग है, एक बी तरंग है, इसमें से ज्यादा आवाज किसमें होगी, ज्यादा तेज आवाज किसमें होगी? ठाकुर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? अरे वाह ठाकुर साहब, बहुत बढ़िया, वाह वाह। तो क्वेश्चन मेरा ये था कि सर एक तो वेव ये है, एक वेव ये है, अब मुझे बताओ इसमें से ज्यादा तेज आवाज किसमें होगी? ज्यादा तेज। जब भी आपसे तेजी का पूछेगा आप लोग याद रखेंगे आयाम से संबंधित। इसमें आयाम देखो छोटा सा है, जबकि इसमें अगर मैं आयाम देखूँ इसमें ज्यादा है, तो सबसे ज्यादा एम्पलीट्यूड किसमें है सर? बी में। तो इसका मतलब ये आवाज ज्यादा तेज भी होगी। तो ये आयाम से आप लोग बता सकते हैं कि ध्वनि कितनी तेज है। क्लियर? ये पेपर में घुमा फिरा के सवाल पूछ लेता है, आपको पता रहना चाहिए। तो आयाम कैसे निकालते हो सर? यहाँ से यहाँ तक की दूरी बस, तो यहाँ पर ये सबसे ज्यादा दूरी है, इसका मतलब ये ध्वनि यहाँ पे ज्यादा तेज होगी। यानी मैं लिख भी देता हूँ, it would be more louder.
तो ये पेपर का पूछा हुआ सवाल है। आई हाँ जीडी में नहीं पूछा ये वाला सवाल, बट हाँ बाकी एग्जाम्स में पूछ लेता है। नेक्स्ट, अगला सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु केवल परावर्तित प्रकाश के कारण दिखाई देती है? Which of the following object is visible only because of reflected light? क्या होगा इसका सही answer? Burning candle, burning torch, moon या स्टार्स? क्या है इसका सही आंसर? अब सर यहाँ पे जल्दी प्लीज, रिफ्लेक्टेड लाइट, बिल्कुल सही सर। यहाँ पे क्या है? The correct answer is going to be और मून, क्योंकि सर मून की बात करें, मून क्या है? मून के पास अपनी खुद की रोशनी नहीं है, वहाँ पे क्या हो रहा है? सूर्य की रोशनी का वहाँ पे रिफ्लेक्शन पड़ रहा है, इसलिए हम लोग वो देख पाते हैं। बिल्कुल। अगला सवाल है आपका जीडी 2 दिसंबर का, यदि प्रकाश एक दूसरे, यदि प्रकाश एक दूसरे के सामने रखे गए तो दर्पण से परावर्तित हो तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे? इसका आंसर जरा सोच समझ के देंगे, जिसको नहीं समझ में आता इसके लिए मैं ट्रिक बता देता हूं। क्वेश्चन देखो, if light is reflected from two mirrors placed on opposite end, how many images will be formed? अब मास्टर साहब यहाँ पे हम उदाहरण लेते हैं, सोचो सर मैं गया बाल कटवाने, ठीक है, और यहाँ पे मेल नहीं, मैं फीमेल सैलून्स की बात कर ले, मतलब यूनिसेक्स सैलून्स की बात कर लें, मेल फीमेल कोई भी जा सकते हैं। सर जब भी हम बाल कटवाते हैं तो बाल जब कटवाने बैठते हैं तो हम कहते हैं बेटा सर ऐसे ऐसे काट देना, वैसे वैसे काट देना। तो मेरे सामने एक शीशा लगा है और मेरे ठीक पीछे भी शीशा लगा है, कुछ ऐसे करके। इसका मतलब ये दोनों शीशे एक दूसरे के पैरेलल है ना, एक दूसरे के पैरेलल है, यानी कि मैं कहूँगा कि एक दूसरे के कैसे रखे हुए हैं, पैरेलल रखे हुए, एक ये रहा एक ये रहा। क्वेश्चन में भी वही कंडीशन दे रखी है, बीच में ऑब्जेक्ट, राइट। अब सोचो कितने प्रतिबिंब बनेंगे। मास्टर साहब सिंपल सा लॉजिक, अपनी शक्ल अगर देख रहे हैं, यहां शक्ल दिखी, खोपड़ी दिखी, शक्ल दिखी, खोपड़ी दिखी, और ऐसे करते करते अरे मास्टर साहब मेरी इमेज है वहां तो क्या बताऊं कितनी इमेज है। तो बेसिकली देखा जाए कितनी इमेज बन रही है बेटा, वहाँ बन रही इनफाइनाइट यानी अनंत इमेजेस, जिसका कोई नंबर ही नहीं है, राइट। तो प्लीज कई बार क्या होता है ना, पेपर में सवाल आते हैं और हम लोग क्या कर सकते हैं, रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल से भी इनका आंसर ले सकते हैं। बट हाँ, अगर ये परपेंडिकुलर लिखा है तो बेटा वहां पे तीन होंगे, ये प्लीज याद रखिए, परपेंडिकुलर तो वहां तीन इमेज बनती है। बट ये पैरेलल का सवाल आपसे पूछा जा चुका है 2 दिसंबर वाले पेपर में, तो यहाँ पे क्या सही आंसर होगा, इनफाइनाइट। लेकिन परपेंडिकुलर रखे होते तो वहां पे थ्री के आंसर देते हैं, ठीक। तो मैं लिख भी देता हूं, परपेंडिकुलर होता तो यहाँ पे थ्री। चलो सर अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। Which of the following is used as a reflector in the search lights? निम्नलिखित में से किसका उपयोग सर्च लाइटों में परावर्तक के रूप में किया जाता है? आंसर बिल्कुल विश्वंत जी, वेरी गुड।
अली, उदय, सोनी, फटाफट जल्दी से आंसर देंगे। आंसर क्या होगा? अब सर यहाँ पे हम लोग पहले भी देख चुके हैं कि सर दो तरह के, तीन तरह के मिरर होते हैं। एक तो होता है सर प्लेन मिरर, एक होता है सर कॉन्वेक्स मिरर, एक होता है सर कॉन्केव मिरर। तो प्लेन मिरर तो ये वही है जहाँ पे रोजाना सुबह उठे और सर शक्ल देखे, अरे मास्टर साहब आज तो क्या मजेदार दिख रहा हूं ना मैं, आज कातिल दिख रहा हूं, आज तो चार पांच को गिरा के मानूंगा। तो यहां पर ये जो अपनी शक्ल जो सुबह उठ के देखते हो वो सर कौन सा है? वो है आपका समतल दर्पण। क्या कह रहा था सर वो? ये है सर आपका समतल दर्पण। समतल दर्पण से आपके कुछ क्वेश्चन है जो पूछ लिए जाते हैं। पहला तो ये, जितनी दूरी पे हम खड़े हैं समतल, समतल दर्पण से, समतल दर्पण में जो आपका प्रतिबिंब बनेगा वो भी उतनी दूरी पे ही बनेगा, पहली चीज। दूसरा, अगर मान लो, अ, अगर मान लो कि आपकी हाइट एच है और हमारे सामने मिरर रखा हुआ है, तो वो कितना कम से कम लंबा होना चाहिए जिससे हमारी पूरी की पूरी इमेज बन जाए। तो याद रखिएगा ये जो शीशा है आपके सामने, ये कम से कम आपकी हाइट का आधा होना चाहिए, तो आप अपना पूरा प्रतिबिंब उसमें देख सकते हैं। ठीक है, दो चीजें हो गई। बाकी मैं आपको बता चुका हूं पैरेलल तो इनफाइनाइट इमेज बनती है। इसके बाद वापस आते हैं। दूसरा आता है सर कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स का मतलब मैं बात कर रहा हूं यहां पे उत्तल, उत्तल दर्पण की। अब सर उत्तल दर्पण क्या करता है, एक बड़ी इमेज को छोटी दिखाने में मदद कर रहा है। कैसे सर? गाड़ी के साइड के जो मिरर होते हैं, मैं लिख लेता हूं, कलर चेंज कर लूं। गाड़ी के जो साइड मिरर्स होते हैं, साइड मिरर, साइड मिरर में क्या होता है सर कि ना बहुत बड़ी इमेज भी छोटी दिख जाती है। कहते हैं ना कि जो आपके पीछे ट्रक आ रहा है, कुछ आ रहा है, वो सारी की सारी चीज इतनी सी एरिया में दिख जा रही है, यानी क्या हो रहा है, साइज छोटा। ये सर उत्तल दर्पण। कॉनकेव क्या करता है यहां पे सर, जैसे कि आप शेविंग के मिरर की बात कर लो, शेविंग, या फिर डेंटिस्ट का मिरर की बात कर लो, ठीक, या टॉर्च की बात कर लो, या सर्च लाइट की बात कर लो, उन सब में आता है कॉनकेव बड़ा। गाड़ी की हेडलाइट कॉनकेव। अच्छा, कॉनकेव का मतलब बेटा क्या हो गया, अवतल दर्पण। अब पेपर में क्या पूछा, निम्नलिखित में किसका उपयोग सर्च लाइटों में किया जाता है? तो सर्च लाइटों में बेटा हम लोग इस्तेमाल करेंगे कॉनकेव, और कॉनकेव का मतलब क्या है, अवतल दर्पण। तो यहाँ पे क्या है, अवतल, लेंस नहीं होगा बेटा, दर्पण, अवतल दर्पण, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो जितने भी लोग सी के साथ थे, बिल्कुल कन्वर्जिंग मिरर जो है बेटा वो कॉनकेव मिरर है, डाइवर्जिंग मिरर की बात करेंगे वो कॉन्वेक्स है, लेकिन लेंस उल्टा है, कन्वर्जिंग लेंस आपका कॉन्वेक्स है, ये पेपर पूछ लेता है। ठीक है, चलो इतनी चीज क्लियर हो चुकी है, राइट। आगे बढ़े। अरे बहुत देर से थम्स अप नहीं लिया यार, फटाफट जल्दी से Thums Up, Coca Cola, Sprite दे दो। तो फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जल्दी से इतनी सबको क्लियर। और जितने भी लोगों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज एक बार लाइक कर देना, और मैं बार बार एक बार इसलिए कह रहा हूं, दो बार लाइक नहीं करना है, ठीक है। चलो जल्दी से हम सब, तो उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। अगले सवाल को लगा दें, पानी पी लेते हैं फिर, ये हो चुका है। ओके, आपतित किरण आपतित बिंदु पर लंब किरण और परावर्तित किरण सभी डैश अवस्थित होती है। इंसिडेंट रे, फिर a normal ray at the point of incidence and the reflected ray all lie at dash. अब सर ये तो मैं समझाता हूं। अरे अंकिता पिज्जा विज्जा मत दो यार, बस यही है ना, तो जितेंद्र फ्रूटी भी लाए साथ में। चलो रतन, ये सब नहीं भाई, तुम लस्सी वस्सी दे दो यार, ये चखने वखने वाली बात नहीं चलेगी यहाँ पे, नहीं तो पिट्टी पिट्टी कर देंगे। वापस आओ अपने पॉइंट पर। तो यहाँ पर क्या किया मैंने, तो यहाँ पे सर ये जरा पॉइंट की बात करते हैं। ये देखो सर ये क्या है, ये एक प्लेन, यानी कि अगर मैं समान समतल की बात करूं, यहां से आई लाइट, ये कौन सी है बेटा, इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे, सही है। ओके ब्लैक पोइट उदय, यहां पे जरा ध्यान से देखो ये क्या है, इंसिडेंट रे, जिसको मैं आपतित किरण कह रहा हूं। यहां पर ये टकराई और टकराने के बाद वापस गई, इसको क्या बोला बेटा, इसको बोला रिफ्लेक्टेड रे। यानी आपकी क्या हो गई, ये आपकी हो गई सर परावर्तित किरण। अब सर आपतित किरण, परावर्तित किरण, और यहां पर ये बेटा प्रेजेंट है अभिलंब, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है नॉर्मल। ये क्या है, अभिलंब, अभिलंब। सर ये जो अभिलंब है या फिर आपतित किरण है या फिर रिफ्लेक्टेड रे है, ये सारी की सारी सर कहां पर प्रेजेंट है, ये सारी की सारी एक ही प्लेन में मौजूद है, यानी सारी की सारी एक समान समतल में है। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या बोलेंगे, they all lie in same plane, यानी सारी की सारी एक समान समतल में मौजूद है, ठीक है। रमेश thank you बेटा, thank you. चलो अरे केक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इतनी चीज क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। सूरज की रोशनी के स्पेक्ट्रम को प्राप्त करने के लिए ग्लास प्रिज्म का उपयोग करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? First person to use a glass prism to obtain the spectrum of sunlight, who was he? कौन थे वो? अब सर इसमें जो आप आंसर देंगे तब तक मैं आपको एक पॉइंट और बता देता हूं। इनका एक रिंग का एक्सपेरिमेंट और था, व्हाइट रिंग। अब सर ये व्हाइट रिंग वाला जो एक्सपेरिमेंट था, इसमें इन्होंने करा क्या, एक रिंग ली जिसके अंदर इन्होंने अलग-अलग कलर बनाए। अब इसमें जो आपके अलग-अलग रंग थे, इसमें क्या किया, रिंग को इन्होंने घुमाया। जब रिंग को इन्होंने घुमाया तो रिंग को घुमाते में क्या हुआ, क्योंकि बहुत सारे कलर मौजूद थे, जैसे ये रिंग घूमी यहां पे सिर्फ और सिर्फ क्या आ रहा था, व्हाइट कलर ही शो हो रहा था, यानी सफेद रंग ही दिख रहा था। ये एक्सपेरिमेंट किसने किया था, आइजैक न्यूटन ने, जहां पे ये बताया कि सारे के सारे जो कलर्स हैं किसका कॉम्बिनेशन है, सर सारे कलर्स का ही कॉम्बिनेशन आ रहा है जो फाइनली व्हाइट कलर दे रहा है, राइट। तो यहां पर सही आंसर क्या है, न्यूटन साहब ही, बिल्कुल बिल्कुल सही है। ठीक, नेक्स्ट अगला है, विद्युत सेल के प्रतीक में मोटी छोटी रेखा निरूपित करती है। The symbol of electric cell, the thick and short line represents what. अब ये क्या कहना चाह रहा है सर? देखो ये, फिर ये, ये, फिर ये, तो पूछ रहा सर ये जो बनी रहती है सेल के लिए, ये सर आपको क्या बताएगा, ये क्या है आपका? क्या ये सर धनात्मक टर्मिनल है, ऋणात्मक टर्मिनल है, उदासीन टर्मिनल है, या फिर रिंग टर्मिनल है? क्या है इसका सही आंसर? जल्दी प्लीज जल्दी। सर हमें अच्छे से पता है जब भी हम सेल को दिखाते हैं तो ये बड़ा वाला क्या दिखाता है सर? बड़ा वाला हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल होगा, यानी धनात्मक होगा। और यहां पर मास्टर साहब अगर आप इसे छोटे वाले पार्ट की बात करिए कैसा होगा सर? ये होता है ऋणात्मक। क्लियर? तो ये वाली चीज आपको भूलनी नहीं है। तो ये आपसे आपसे पूछ रहा है सर सिंबल कौन सा, शॉर्ट वाला, यानी छोटी रेखा वाला क्या होगा सर? ये होगा आपका ऋणात्मक, यानी कि नेगेटिव टर्मिनल। ठीक, चलो एक सवाल और हो जाए फिर। I guess ये वाला पॉइंट क्लियर है। उद्भव बिल्कुल सही है आप, सतेंद्र। तो जनता जनार्दन जब भी आप, जब भी आपसे पूछ ले कि सर ये बैटरी वाला सिंबल, आराम से बता देंगे। अगला सर, हम विद्युत चालक में विद्युत धारा की तुलना किससे कर सकते हैं? We can compare current in an electric conductor by what. अब ये सवाल जब हम लोगों ने एप्लीकेशन में पढ़ा था तो मैंने आपको कुछ बताया था, और वो क्या था? Bihari boy, smile, yo yo, mister yo yo, welcome. यहां पे अगर मैं पानी की बात करता हूं तो देखो पानी ऊपर से ऐसे गिर रहा है। पानी जब ऊपर से गिरे, यानी कि मैं किसकी बात कर रहा हूं? वाटर के फ्लो की। हिंदी में बोले तो पानी का बहाव। तो पानी का बहाव बेटा क्या कहलाता है? पानी का फ्लो या वाटर का फ्लो क्या कहला रहा है सर? ये कहला रहा है आपका वाटर करंट। ये क्या है सर? ये है आपका वाटर करंट, यानी कि ये क्या है? ये आपका वाटर करंट है। इसी प्रकार से अगर मैं इलेक्ट्रिक करंट की बात करूं तो यहां पे क्या है सर? आवेश। तो आवेश का बहाव क्या करा, कहलाता है? आवेश का बहाव कहलाता है सर विद्युत करंट, और सॉरी आपकी विद्युत ऊर्जा यानी इलेक्ट्रिक करंट। तो इलेक्ट्रिक करंट को आप रिलेट किससे कर लेंगे? वाटर करंट। तो water current in the river. अब वाटर करंट का ये, ये मतलब नहीं है कि नदी में मास्टर साहब का करंट आ रहा है, नदी में कोई करंट ना आ रहा हो। बात यह है कि पानी के बहाव को आपने वाटर करंट कह दिया, ऐसी चार्ज के फ्लो को आपने इलेक्ट्रिक करंट कह दिया। तो जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज आता है इसी डायरेक्शन में करंट जाएगा, जिस डायरेक्शन में नेगेटिव चार्ज आता है, ये पेपर में पूछा हुआ है, अगर आपका ऋणात्मक आवेश इस दिशा में जा रहा है तो आपका करंट आपका इसका विपरीत दिशा में जाएगा। बेटा ये पेपर में कई बार पूछा जाता है। I guess ये सब चीजें क्लियर हुई। तो अब आपके लिए अगले क्लास का इंतजार हो रहा है, अगले वाले सर आएंगे वो आपको क्लास में कंटिन्यू करेंगे। तो जितना मैंने बताया इतनी चीज सबको क्लियर हुई, क्लियर है तो आपसे फिर विदा लेना चाहेंगे, मिलेंगे फिर आपसे अगली क्लास में।
ओके, ठीक है, चलें फिर। आप लोगों के साथ बहुत मजा आया, thank you for being such a wonderful audience. ठीक, तो मतलब आप जैसे लोग हैं ना, मतलब एकदम एनर्जी मेंटेन करके रखते हैं, पता नहीं लगता वो तीन चार घंटे कब निकल जाते हैं। आज तो खैर दो घंटे की क्लास थी, ऐसे टाइम निकला, तो एकदम से ऐसे दिखते हैं अच्छा टाइम हो गया, सर आए तब पता लगता है। तो हेमा, उदय, धर्मेंद्र, फिर वो टेक्निकल गुरुजी, शायद वो बाल्टी वाले जो भी बनाते हैं, तो धर्मेंद्र, उदय, जितने भी लोग हैं, मिस्टर यो यो, जितने के नाम मैं नहीं ले पा रहा हूं, सभी को जय हिंद and thank you, love you दिल से, मजा आया, ठीक है। और हाँ, ये मैं पीडीएफ आपको ना मेन टेलीग्राम चैनल पर, जो Exampur का चैनल है, वहां पर भेज दूंगा, प्लीज रिवाइज जरूर कर लेना। एक एक क्वेश्चन है जिससे आपकी पूरी की पूरी तैयारी प्रॉपर वे में हो जाएगी, आपको आइडिया लगेगा किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम ऑलरेडी ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। Love you everyone, take care, bye bye, जय हिंद।